नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं monthly current affairs April 2024 का पार्ट फर्स्ट मैराथन सेशन। यानी कि इस सेशन के अंदर हम 1 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल के बीच में जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं, जो भी घटनाएँ हुई हैं, जो भी इन्वेंशन हुए हैं, जो आविष्कार हुए हैं, जो भी अपॉइंटमेंट्स हुए हैं, खेल जगत से जो भी समाचार हैं, विभिन्न विभिन्न जो कैटेगरी है वहाँ से जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आपके सामने आई, उनको एक सिंगल वीडियो, एक सिंगल क्लास के अंदर लेकर आए हैं। ये सेशन बहुत ही शानदार, बहुत ही दमदार, बहुत ही जानदार होने वाला है और आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए, आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए ये रामबाण साबित होगा। तो आप सभी से बस एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस सेशन को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना आगे मत बढ़िए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन दबाकर ऑल पर प्रेस भी कर दें, क्योंकि अप्रैल मंथ का पार्ट सेकंड जो हम 2 से 3 मई के बीच में पोस्ट करेंगे वो आपको तभी सबसे पहले देखने को मिलेगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक किए होंगे। तो हम ये सेशन शुरू करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आप सेशन को एंजॉय करेंगे, पूरी जान लगाकर सेशन देखेंगे और लास्ट तक देखेंगे, क्योंकि ये अप्रैल 1 से लेकर अप्रैल 15 के बीच में मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट्स को एक ही वीडियो में हम लेकर आपके सामने आए हैं। चलिए देर ना करते हुए हम क्लास को, सेशन को शुरू करते हैं। एक एक करके हम क्वेश्चन नंबर वाइज आगे बढ़ते रहेंगे और आपको लगेगा कि हाँ आपको कुछ नया मिला है। चलिए देखते हैं question number 1। Recently which space age company has successfully test fired the Kalam 250 at the propulsion test bed of the ISRO. हाल ही में किस अंतरिक्ष कंपनी ने इसरो के प्रणोदन परीक्षण स्थल पर कलाम 250 का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? Bellatrix aerospace, Agnikul Cosmos, Skyroot aerospace, Kava space. इसका सही उत्तर है option number C, Skyroot aerospace. चलिए देखते हैं इसके बारे में। Skyroot aerospace recently conducted a successful test fire of the Kalam 250 at ISRO's Satish Dhawan space centre. यानी कि स्काईरूट एरोस्पेस ने हाल ही में इसरो के सतीश धवन अंतरिक्ष क्षेत्र में कलाम 250 का सफल परीक्षण किया है। और ये जो कलाम 250 है बेसिकली इसको डेवलप किया है स्काईरूट एरोस्पेस ने और इसका काम रहेगा to propel the launch vehicle from the atmosphere into outer space. यानी कि यह स्काईरूट एरोस्पेस द्वारा विकसित लॉन्च व्हीकल है। यह प्रक्षेपण यान को वायुमंडल से बाहरी अंतरिक्ष में ले जाने का काम करेगा।
देखिए, आपको एक बात बताते चलें कि ये जो हम current affairs April month की देख रहे हैं पार्ट फर्स्ट, यहाँ पे हम English as well as Hindi यानी कि दोनों ही मोड में क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। तो ये एक लार्ज स्केल पर आपके लिए फ़ायदेमंद है। जो हिंदी में पढ़ना चाहते हैं वो हिंदी में पढ़ें, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं वो इंग्लिश में पढ़ें। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। Next question, recently which organisation has launched a new network for corona virus CoviNet? हाल ही में किस संगठन ने कोरोना वायरस के लिए नया नेटवर्क कोविनेट लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं World Bank, W H O, W T O, UNICEF. इसका सही आंसर होगा option number B. The correct option is option number B, W H O. The World Health Organization W H O launched CoviNet, a global network of laboratories specializing in human, animal and environmental coronavirus surveillance. यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने मानव, पशु और पर्यावरणीय कोरोना वायरस निगरानी में विशेषज्ञता वाली प्रयोगशालाओं का एक वैश्विक नेटवर्क कोविनेट लॉन्च किया। It aims to detect and monitor emerging coronavirus including potential novel strains, enhancing risk assessment and informing WHO policies. यानी कि ये जो कोविनेट नाम का नेटवर्क लॉन्च किया जा रहा है, इसका उद्देश्य संभावित नए उपभेद उपभेदों सहित उभरते हुए कोरोना वायरस का पता लगाना है, निगरानी करना है, जोखिम मूल्यांकन को बढ़ाना है और डब्ल्यू एच ओ नीतियों को सूचित करना है। तो जो कोविनेट है नेटवर्क ऑफ लेबोरेटरी, ये किसने लॉन्च किया है? ये डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया है। Next question, what are cicadas recently seen in the news? हाल ही में समाचारों में देखे गए सिकाडास क्या हैं? Sound producing insects, ancient irrigation technique, new discovered species of spider या इन्वेजिव प्लांट। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, sound producing insects. Scientist have discovered a new species of cicada in Meghalaya dubbed butterfly cicadas. वैज्ञानिकों ने मेघालय में सिकाडा की एक नई प्रजाति की खोज की है जिसे बटरफ्लाई सिकाडा का नाम दिया गया है। और cicadas basically are sound producing insects with two pair of wings, compound eyes and ocelli. They measure two to five centimetre and males produce loud noises via vibrating membranes. ठीक है, सिकाडास दो जोड़ी पंख, मिश्रित आंखें और ओसली के साथ ध्वनि पैदा करने वाले कीड़े हैं। इनकी लंबाई दो से पाँच सेंटीमीटर होती है और नर कंपन झिल्ली के माध्यम से तेज आवाज़ पैदा करते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे। Tantalum, a rare metal, was discovered in which river? Tantalum एक दुर्लभ धातु हाल ही में किस नदी में खोजी गई थी? ऑप्शंस हैं गोमती, सतलज, कावेरी या गोदावरी। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Sutlej.
तो the traces of tantalum, a rare metal crucial in electronics, were found in the Sutlej river by Indian Institute of Technology Punjab researchers. Bharat प्रौद्योगिकी संस्थान पंजाब के शोधकर्ताओं द्वारा सतलज नदी में इलेक्ट्रॉनिक्स में महत्वपूर्ण एक दुर्बल धातु टेंटलम के अंश पाए हैं। अब tantalum is vital for capacitors and resistors in devices like smartphones and laptops. Smartphone और लैपटॉप जैसे उपकरणों में कैपेसिटर और रेजिस्टर के लिए टेंटलम महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। Recently where was the world's first Om shaped temple inaugurated? हाल ही में विश्व के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शंस हैं राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश। सही उत्तर होगा option number A, Rajasthan. Correct answer is option A, Rajasthan. तो the world's first Om shaped temple Om आकार was inaugurated in Jadan, Rajasthan Pali district, spanning over 250 acres. दुनिया का पहला ओम आकार का मंदिर ओम आकार राजस्थान के पाली जिले में जाडन में 250 एकड़ में फैला हुआ है। Holding 1008 idols of Lord Mahadev and 12 Jyotirlings, it stands at 135 feet with 2000 pillars and 108 rooms. भगवान महादेव की 1008 मूर्तियों और 12 ज्योतिर्लिंगों से युक्त यह 2000 स्तंभों और 108 कमरों के साथ 135 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। And the top head has a Shivling made of rhinestone from Dholpur. Also there is a 2 lakh ton tank that enhances its grandeur visible from space. शीर्ष पर धौलपुर के स्फटिक से निर्मित एक शिवलिंग है। अंतरिक्ष से दिखाई देने वाला 2 लाख टन का टैंक इसकी भव्यता को बढ़ाता है। यानी कि ये जो ओम आकार नाम का मंदिर है ये राजस्थान के जाडन के पाली डिस्ट्रिक्ट में है, जाडन में है जो कि पाली डिस्ट्रिक्ट में आता है और यह 250 एकड़ में फैला हुआ है। इसके अंदर 1008, अ, भगवान महादेव की मूर्तियां हैं, 12 ज्योतिर्लिंग हैं। इसकी ऊंचाई 135 फीट है। इस मंदिर में 2000 खंभे स्तंभ लगे हुए हैं और 108 कमरे बने हुए हैं। साथ में इस जो मंदिर, मंदिर है इसके जो शीर्ष पर, इसका जो टॉप है वहाँ पर, अ, धौलपुर के स्फ-, अ, स्फटिक से निर्मित एक शिवलिंग है और इस मंदिर के अंदर दो लाख टन, दो लाख टन कैपेसिटी का एक टैंक बनाया गया है जो कि स्पेस यानी कि अंतरिक्ष से भी विजिबल होगा। ठीक है, जो कि अंतरिक्ष से भी विजिबल होगा। आगे बात करते हैं, who was honoured with the International Culture Award 2024। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? ऑप्शन हैं रिजवाना हसन, मीना चरंदा, नजला मंगुश, तैफ समी मोहम्मद। इसका करेक्ट आंसर है option number B, Meena Charanda. तो professor Meena Charanda, principal of Kalindi College, Delhi University, received the International Culture Award in 2024 for her expect, uh, exceptional contributions to education and social service.
दिल्ली विश्वविद्यालय के कालिंदी कॉलेज की प्रिंसिपल प्रोफेसर मीना चरणदा को शिक्षा और सामाजिक सेवा में उनके असाधारण योगदान के लिए 2024 में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, What is Stargate recently mentioned in the news? हाल ही में समाचारों में उल्लिखित स्टारगेट क्या है? ऑप्शंस हैं black hole, meteorological satellite, AI super computer, nuclear power submarine. सही उत्तर है option number C, AI software. Microsoft and OpenAI are jointly embarking on a dollar hundred billion project to create Stargate an AI supercomputer. Microsoft और ओपन एआई संयुक्त रूप से एक इकाई सुपर कंप्यूटर स्टारगेट बनाने के लिए 100 अरब डॉलर की परियोजना पर काम कर रहे हैं और scheduled for launch in 2028, it follows OpenAI's AI upgrade in 2022. 2028 में लॉन्च के लिए निर्धारित यह 2022 में ओपन एआई के एआई अपग्रेड का अनुसरण है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, Gagan Shakti 2024 exercise recently conducted by Indian Air Force at which place? Gagan Shakti 2024 अभ्यास हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा किस स्थान पर आयोजित किया गया? ऑप्शन हैं जयपुर, पोखरन, जोधपुर या अजमेर। सही उत्तर होगा option number B, Pokhran. The Indian Air Force started Gagan Shakti 2024, the nation's largest air military exercise involving all air force stations. भारतीय वायुसेना आईएएफ ने सभी वायुसेना स्टेशनों को शामिल करते हुए देश का सबसे बड़ा वायुसेना अभ्यास गगन शक्ति 2024 शुरू किया गया। हेल्ड एवरी फाइव ईयर्स, हर पाँच साल में किया जाता है। It commenced on April one April one 2024 at Pokhran's field range field firing range. हर पाँच साल में आयोजित होने वाला यह प्रतियोगिता एक अप्रैल 2024 को पोखरन की फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू हुई। Next question, Cumbum Valley recently seen in news is located in which state? हाल ही में खबरों में रही कंबुन घाटी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन हैं तमिलनाडु, कर्नाटका, महाराष्ट्र या केरला। करेक्ट आंसर इसका होगा option number A, Tamil Nadu. The Cumbum Valley known as grape city of South India is known for is known for Panneer Thrachai grapes comprising 85% of India's population. Cumbum घाटी, जिसे दक्षिण भारत के अंगूर शहर के रूप में जाना जाता है, पन्नीर थ्राचाई अंगूर के लिए जाना जाता है, जिसमें भारत का 85% उत्पाद होता है। Recognised for its rapid growth and early maturity, it earned a GI tag in 2023. अपनी तीव्र गति और शीघ्र परिपक्वता के लिए पहचाने जाने वाले इस अंगूर की प्रजाति ने 2023 में भौगोलिक संकेत टैग भौगोलिक संकेत टैग अर्जित किया है। और इसकी लोकेशन क्या है? Its location is Tamil Nadu Western Ghats.
तमिलनाडु के पश्चिम घाट में इसका स्थान इसके आकर्षण का केंद्र है, इसके आकर्षण को बढ़ाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। Matabari Peda and Pachra recently got a GI tag, belongs to which state? Matabari peda और पचरा जिन्हें हाल ही में जीआई टैग मिला, किस राज्य से संबंधित हैं? ऑप्शन हैं त्रिपुरा, आसाम, मिजोरम, नागालैंड। इसका करेक्ट आंसर है option number A, Tripura. Traditional product from Tripura, Matabari Peda Prasad and Ringai Pachara textiles have recently earned GI tags, bringing the state total to four GI tag products. यानी कि त्रिपुरा के पारंपरिक उत्पादों माताबेरी पेड़ा प्रसाद और रिंगनाई पचारा वस्त्रों ने हाल ही में भौगोलिक संकेत जीआई टैग अर्जित किए हैं, जिससे राज्य के कुल चार जीआई संरक्षित उत्पाद हो गए हैं। ठीक है। Matabari Peda Prasad, a sweet from Tripura Tripureshwari temple, is made from milk and sugar. Matabari Peda Prasad Tripureshwari मंदिर की एक मिठाई है जो कि दूध और चीनी से बनाई जाती है। और जबकि Ringai Pachara textiles traditional hand woven attire symbolize Tripura's cultural heritage. Ringai Pachara वस्त्र पारंपरिक हाथ से बुना हुआ परिधान त्रिपुरा की सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक है। अगला question, Barsana biogas plant which was seen in the news is situated in which state? Barsana biogas plant जो खबरों में थी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन हैं Rajasthan, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Tamil Nadu. Correct answer will be option number B, Uttar Pradesh. Actually Adani Total Energies Biogas Limited, a subsidiary of Adani Total Gas Limited, has commissioned the first phase of Barsana biogas plant in Mathura district of Uttar Pradesh. यानी कि अडानी टोटल गैस लिमिटेड की सहायक company Adani Total Energy Biomass Limited ने उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में बरसाना बायोगैस संयंत्र का पहला चरण चालू किया है। And it is said to be India's largest agri waste based bio CNG plant. यह भारत का सबसे बड़ा कृषि अपशिष्ट आधारित जैव सीएनजी यंत्र बनाने बनने के लिए तैयार है। तो question was where is Barsana biogas project situated? तो Barsana biogas project is situated in Uttar Pradesh and the district name is Mathura. अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। Utkal Diwas 2024 recently seen in news is related to which state? हाल ही में खबरों में रहा उत्कल दिवस 2024 किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शंस हैं उड़ीसा, बिहार, झारखंड या तेलंगाना। करेक्ट आंसर होगा option number A, Orissa. Utkal Diwas also known as Orissa Day commemorates the formation of Odisha on April 1, 1936. Utkal Diwas जिसे उड़ीसा दिवस के रूप में भी जाना जाता है, एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा के गठन की याद दिलाता है। It signifies the state's cultural and historical significance, making the end of a struggle for a separate identity from British colonial rule. यह राज्य के सांस्कृतिक सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व को दर्शाता है, जो ब्रिटिश ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन से एक अलग पहचान के लिए संघर्ष के अंत का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कच्चातीवू द्वीप, Katchatheevu island recently seen in news is situated between which two countries? हाल ही में खबरों में रहा कच्चातीवू द्वीप किन दो देशों के बीच स्थित है? India and Bangladesh, India and Myanmar, India and Sri Lanka, Spain and France. Correct answer है option number C, sorry correct answer है option number C, India and Sri Lanka. तो Katchatheevu, a small island in the Palk Strait, lacks a permanent settlement and fresh water source. Palk जलमंडूर जलमंडरूप पाक जलडमरू मध्य में एक छोटा सा द्वीप कच्चाथीवू में स्थायी निपटाव और मीठे पानी के स्रोत का अभाव है। Administered by both India and Sri Lanka historically, a 1974 agreement marked its boundary. ऐतिहासिक रूप से भारत और श्रीलंका दोनों द्वारा प्रशासित 1974 के एक समझौते ने इसकी सीमा को चिन्हित किया। Indian fisherman particularly from Tamil Nadu face challenges due to conflicting claims over the island. भारतीय मछुआरों, जो कि विशेषकर तमिलनाडु के मछुआरों की बात हो रही है, उनको द्वीप पर परस्पर विरोधी दावों के कारण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। क्योंकि यहाँ पर क्या है, कॉन्फ्लिक्ट है, ये इंडिया भी इसको एडमिनिस्टर करती है, श्रीलंका भी एडमिनिस्टर करती है, तो कॉन्फ्लिक्ट ये आ जाता है कि ये इंडिया में है कि श्रीलंका में है, जिस वजह से इंडिया के जो मछुआरे, जो फिशरमैन है, मेनली जो तमिलनाडु के फिशरमैन हैं, उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। Next question, Judith Suminwa Tuluka, Judith Suminwa Tuluka recently seen in news became the first prime first women prime minister of which country? हाल ही में खबरों में रही जुडिथ सुमिनवा तुलुका किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? ऑप्शन हैं अंगोला, जाम्बिया, कॉन्गो या Rwanda. Correct option is option number C, Congo. तो Judith Suminwa Tuluka became the democratic became the Democratic Republic of Congo's first female prime minister, succeeding Jean Michel Sama Lukonde. Judith Suminwa Tuluka Jean Michel Sama Lukonde के बाद डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। Her appointment marks a significant step towards the gender equality and representation in Congolese politics. उनकी नियुक्ति कॉन्गो की राजनीति में लैंगिक समानता और प्रतिनिधित्व की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। ठीक है, तो जुडिथ सुमिनवा तुलुका कहाँ की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है? कॉन्गो की बनी है। Next question, what is Callisto recently seen in news? हाल ही में खबरों में रहा कैलिस्टो क्या है? Jupiter's moon, Saturn's moon, invasive planet, ancient irrigation technique. Option A will be correct, Jupiter's moon. Researchers have found evidence of ozone on Jupiter's moon Callisto, revealing insights into Revealing insights into chemical processes on icy celestial bodies. शोधकर्ताओं को बृहस्पति के चंद्रमा कैलिस्टो पर ओजोन के प्रमाण मिले हैं, जिससे बर्फीले आकाशीय पिंडों पर रासायनिक प्रक्रियाओं की अंतर्दृष्टि का पता चलता है। And Callisto's Callisto's stable surface suggest it may harbour sub surface oceans और potential habitats, making it a potential candidate for extra terrestrial life. यानी कि कैलिस्टो की स्थिर सतह से पता चलता है कि यह उपसतह महासागरों और संभावित आवासों को आश्रय दे सकता है, जो इस अलौकिक जीवन के लिए संभावित उम्मीदवार बनाता है। यानी कि मे बी इन फ्यूचर ये पॉसिबल हो कि वहाँ पर लाइफ पॉसिबल हो और लोगों कुछ कॉलोनीज वगैरह बसने लगे। ये बात आगे बहुत काफ़ी आगे की बात हो रही है। Next question, recently which port in India emerged as the top cargo handling port in India in 2023-2024? हाल ही में भारत का कौन सा बंदरगाह 2023-2024 में भारत में शीर्ष कार्गो हैंडलिंग बंदरगाह के रूप में उभरा? ऑप्शन है Karaikal port, Paradip port, Kandla port, Kochi port. Correct answer will be option number B, Paradip port. तो Paradip port authority in Odisha surpassed Deendayal port authority in Kandla as the India's top cargo handling major port in 2023-2024। Odisha में पारादीप बंदरगाह प्राधिकरण 2023-24 में भारत के शीर्ष कार्गो हैंडलिंग प्रमुख बंदरगाह के रूप में कांडला में दीनदयाल बंदरगाह प्राधिकरण को पीछे छोड़ दिया। Established in 1962, it became India's eighth major port in 1966, now under the Ministry of Ports. उन्नीस सौ बासठ में स्थापित यह उन्नीस सौ छियासठ में भारत का आठवां प्रमुख बंदरगाह बन गया, जो अब बंदरगाह मंत्रालय के अधीन है। Next question, what is the theme of World Autism Awareness Day 2024? विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2024 का विषय क्या है? Empowering autistic voices, the transition to adulthood, including inclusive quality education for all, assistive technologies, active participation. Correct option will be option number A, empowering autistic voices. World Autism Day is observed annually on April 2nd. Advocates for improving the lives of people या individuals with autism and promoting their human rights. प्रतिवर्ष 2 अप्रैल को मनाया जाने वाला विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस ऑटिज्म से पीड़ित व्यक्तियों के जीवन में सुधार लाने और उनके मानवाधिकारों को बढ़ावा देने की वकालत करता है। The 2024 theme is empowering autistic voices. It emphasizes amplifying the voices of those with autism. 2024 की थीम ऑटिज्म आवाज़ों को सशक्त बनाना, यह ऑटिज्म से पीड़ित लोगों की आवाज़ को बढ़ाने पर जोर देती है। Next question, who has been appointed as the managing director of Tata International Limited? Tata International Limited के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है आनंद सेन, राजीव सिंघल, अतुल मेहरा या Dhaval Desai. Correct answer would be option number B, Rajiv Singhal. The Tata International Limited appointed Rajiv Singhal as its managing director.
And Rajiv, Rajiv Singhal succeeded Anand Sen who attained retirement on March 31st, 2024. यानी कि टाटा इंटरनेशनल लिमिटेड टीआईएल ने राजीव सिंघल को अपना प्रबंध निदेशक एमडी नियुक्त किया है। राजीव सिंघल ने आनंद सेन का स्थान लिया जिन्होंने 31 मार्च 2024 को सेवानिवृत्ति प्राप्त की, यानी कि उनका रिटायरमेंट हो गया और आनंद सेन का रिटायरमेंट हुआ और आनंद सेन के बाद ये पोस्ट राजीव सिंघल को दी गई है। Next question, International Children's Book Day is celebrated every year on which day? International Children's Book Day is celebrated every year on which day? अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन हैं 1 अप्रैल, 3 अप्रैल, 4 अप्रैल या 2 April. Correct answer will be option number D, 2 April. International Children's Book Day is observed annually across the globe on 2nd April, the birth anniversary of Danish author Hans Christian Andersen. अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस प्रतिवर्ष 2 अप्रैल को डेनिश लेखक हंस क्रिश्चियन एंडरसन की जयंती पर दुनिया भर में मनाया जाता है। और theme of 2024 ICBD is cross the seas on the wing of your imagination. ICBD 2024 का विषय अपनी कल्पना के पंख पर समुद्र पार करें, यह है। अगला question, who has been elected president for a third term in Egypt? मिस्र में तीसरे कार्यकाल के लिए किसे राष्ट्रपति चुना गया है? Abdel Fattah al Sisi, Hosni Mubarak, Anwar Sadat, Mohamed Morsi. Correct answer है option number A, Abdel Fattah al Sisi. तो Abdel Fattah al Sisi sworn in for third term as Egypt president, his presidency extends until 2030। Abdel Fattah al Sisi ने मिस्र के राष्ट्रपति के रूप में तीसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली है और उनकी राष्ट्रपति पद की अवधि 2030 तक है। चलिए थोड़ा सा हम लोग अपने बारे में बता दें। हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो daily GK daily current affairs at the rate Priyam tutorials के नाम से है। यहाँ पर हम डेली बेसिस पर और वीकली बेसिस पर प्लस मंथली बेसिस पर current affairs आपके लिए लेके आते हैं। साथ में, साथ में हम कुछ मोटिवेशनल वीडियोस भी आपके साथ शेयर करते हैं जिससे कि आपको आपके अंदर से आपको मोटिवेशन मिले और आप आने वाले एग्जाम्स में अच्छा कर पाएँ। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में आपको चैनल का लिंक भी मिलेगा। तो अगर आप आ, हमारे Telegram Channel से जुड़ेंगे तो आपको हर सेशन का पीडीएफ वहाँ मिल जाएगा और साथ में अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन भी समय रहते मिल जाएगा अगर आप सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारे बारे में था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which type of aircraft did Hindustan Aeronautics Limited deliver to the Guyana Defence Force in April 2024? April 2024 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने गयाना सुरक्षा बल को किस प्रकार के विमान की आपूर्ति की? ऑप्शन हैं Boeing C seventeen Globemaster, Dornier two twenty eight, Airbus three twenty, Lockheed Martin F sixteen. Correct answer will be Dornier two twenty eight.
Hindustan Aeronautics Limited यानी कि H A L delivered two Dornier two twenty eight planes to the Guyana Defence Force. Hindustan Aeronautics Limited H A L ने गयाना सुरक्षा बल को दो डॉर्नियर 228 विमान सौंपे। President Mohamed Irfaan Ali announce the delivery on social media expressing gratitude to H A L. राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली ने एच ए एल का आभार व्यक्त करते हुए सोशल मीडिया पर डिलीवरी की जानकारी दी, उसकी घोषणा की। Next question, on which of the following day R B I was founded in 1935? 1935 में निम्नलिखित में से किस दिन आरबीआई की स्थापना हुई थी? First April, second April, third April, fourth April. Correct answer will be option number A, first April. The Reserve Bank of India, the national the nation's central banking institutions, entered its 90th year on April first 2024. देश की केंद्रीय बैंकिंग संस्था भारतीय रिजर्व बैंक ने 1 अप्रैल 2024 को अपने 90वें वर्ष में प्रवेश किया है। Its operations commenced on April 1, 1935 with Sir Osborne Smith as the first governor. इसका संचालन 1 अप्रैल 1935 को सर ऑसबॉर्न स्मिथ के पहले गवर्नर के रूप में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। Its headquarters located in Mumbai, Maharashtra. आगे बढ़ते हैं। Who has become the sole Indian weightlifter who qualified for the Paris Olympics 2024? Paris Olympics 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन बन गए हैं? Kunjarani Devi, Mirabai Chanu, Poonam Yadav, Neha Thapa. Correct option है option number B, Mirabai Chanu. Mirabai Chanu is the only Indian weightlifter to qualify for the Paris Games 2024. Mirabai Chanu Paris Olympic Games के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक हैं। Mirabai Chanu, the Tokyo Olympic silver medalist, secured third place at IWF World Cup with a 184 kilogram lift. Tokyo Olympic की रजत पदक रजत पदक विजेता मीराबाई चानू ने एक सौ चौरासी किलोग्राम वजन उठाकर आईडब्ल्यूएफ विश्व कप में तीसरा स्थान हासिल किया और उसी के बेसिस पे, on the basis of that, she has been qualified for Paris Olympic Games 2024. Next question, Rohan Bopanna is related to which sports? Rohan Bopanna किस खेल से संबंधित हैं? Badminton, table tennis, lawn tennis या shooting? Correct answer is option number C, lawn tennis. Rohan Bopanna is related to lawn tennis. Rohan Bopanna का संबंध लॉन टेनिस से है। Recently Rohan Bopanna and his Australian partner Matthew Ebden won the Miami Open men's doubles title. हाल ही में रोहन बोपन्ना और उनके ऑस्ट्रेलियाई साथी मैथ्यू एबडन ने मियामी ओपन पुरुष युगल का खिताब जीता है। Currently Rohan Bopanna is ranked number one in ATP men's double ranking, यानी कि वर्तमान में रोहन बोपन्ना एटीपी पुरुष युगल रैंकिंग डबल रैंकिंग में नंबर एक स्थान पर हैं। Recently India's first AI based film trailer has been launched, what is its name? हाल ही में भारत की पहली एआई आधारित फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया गया, इसका नाम क्या है? इराह, अमानत, जिग्सॉ या बॉन्डिंग? करेक्ट ऑप्शन है option number A, Iraah. Iraah is an upcoming Ira is an upcoming 2024 Indian Hindi language science fiction thriller film based on AI. Ira AI पर आधारित आगामी 2024 भारतीय हिंदी भाषा की साइंस फिक्शन थ्रिलर फिल्म है। India's first AI film Ira trailer unveiled in Mumbai. Bharat की पहली एआई आधारित फिल्म इरा का ट्रेलर मुंबई में अनावरण किया गया। It is directed by Sam Bhattacharjee. इसका निर्देशन सैम भट्टाचार्य जी ने किया है, सैम भट्टाचार्य जी। अगला question, recently which ministry launch the my C G H S app for I O S ecosystem of devices. हाल ही में किस मंत्रालय ने उपकरणों के आई ओ एस पारिस्थितिकी तंत्र के लिए my C G H S app launch किया? करेक्ट आंसर इसका होगा answer number B, ministry of health and family of welfare. Other options are ministry of agriculture, ministry of rural development, ministry of power, but the correct answer is option number B, ministry of health and family welfare. तो हम बात कर रहे हैं my C G S S app की, ये किसने लॉन्च किया है? Ministry of health and family welfare. The ministry of health and family welfare recently launch the my C G H S app for I O S devices. स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने हाल ही में आई ओ एस उपकरणों के लिए my C G H S app launch किया है। This app offers services such as appointment booking, accessing lab records, checking medical reimbursement status. Security features like two factor authentication ensure user data confidentiality. App appointment booking, lab report तक पहुंच और चिकित्सा प्रतिपूर्ति स्थिति की जांच करने जैसी सेवाएं प्रदान करता है। दो कारक प्रमाणीकरण जैसी सुरक्षा सुविधाएं उपयोगकर्ता डेटा गोपनीय सुनिश्चित करती हैं। अगला क्वेश्चन, कठिया गेहूं, Kathiya wheat recently got a GI tag, belong to which state? Kathiya गेहूं जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या Rajasthan. Correct answer is option number C, Uttar Pradesh. The indigenous wheat variety Kathiya गेहूं from Bundelkhand Uttar Pradesh earns GI tag. Uttar Pradesh के बुंदेलखंड की स्वदेशी गेहूं किस्म कठिया गेहूं को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त हुआ है। It it's the first farm produce from Uttar Pradesh to achieve this distinction, highlighting the region's agricultural significance. इस क्षेत्र के कृषि महत्व को उजागर करने वाली यह गौरव हासिल करने वाला उत्तर प्रदेश का पहला कृषि उत्पाद है। Next question, recently President of India launched India's first home grown gene therapy for cancer at which place? हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने किस स्थान पर कैंसर के लिए आ, कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी का शुभारंभ किया? ऑप्शन है आईआईटी मद्रास, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी हैदराबाद या आईआईटी दिल्ली। करेक्ट आंसर है option number B, IIT Bombay. India's president Shrimati Draupadi Murmu launch the nation's inaugural home grown gene therapy for cancer at IIT Bombay. Bharat की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी बॉम्बे में कैंसर के लिए देश की पहली घरेलू जीन थेरेपी का शुभारंभ किया। Developed collaboratively by IIT Bombay, Tata Memorial Hospital and ImmunoACT, it marks a significant achievement in research and development. IIT Bombay, Tata Memorial Hospital और इम्यूनो एसीटी द्वारा सहयोगात्मक रूप में विकसित यह अनुसंधान और विकास के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि का प्रतीक है। अगला question, Ahobilam shrine recently seen in news is located in which state? हाल ही में खबरों में रहा अहोबिलम तीर्थ किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। इसका करेक्ट आंसर है option number A, Andhra Pradesh. The forest department and Shri Lakshmi Narasimha Swamy Devasthanam impose restriction at Ahobilam shrine in Nalambal Nallamala forest due to intense heat endangering wild animals. One विभाग और श्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी देवस्थानम ने भीषण गर्मी के कारण जंगली जानवरों को खतरे में डालने के कारण नल्लामाला जंगल में अहोबिलम मंदिर पर प्रतिबंध लगा दिया है। To protect wild life plastic use is banned. Additionally a temple for a temple for Prahlad Varada Varadan exist due to security reasons and logistic challenges in daily worship. वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसके अतिरिक्त सुरक्षा सुरक्षा कारणों और दैनिक पूजा में तार्किक चुनौतियों के कारण प्रहलाद वरदा वरदान के लिए एक मंदिर मौजूद है। Next question, who has recently been appointed as the prime minister of Senegal? हाल ही में सेनेगल के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Sidiki Kaba, Gilles Grapinet. Correct answer is option number A, Ousmane Sonko. तो the Senegal president Bassirou Diomaye Faye appointed Ousmane Sonko as the prime minister of Senegal. Senegal के राष्ट्रपति बेसिरो डियोमाए फे ने उस्मान सोनको को सेनेगल का प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। Ousmane Sonko replaced Sidiki Kaba as the new prime minister. नए प्रधानमंत्री के रूप में उस्मान सोनको ने सिद्दीकी काबा का स्थान लिया है। Next question, recently India, Maldives and which country have conducted Dosti sixteen exercise? हाल ही में भारत, मालदीव और किस देश ने दोस्ती सिक्सटीन अभ्यास आयोजित किया है? म्यांमार, श्रीलंका, बांग्लादेश या? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Sri Lanka. India, Maldives and Sri Lanka's Dosti sixteen kicks off in Maldives. Indian coast guard ship Samarth and ICGS Abhinav along with Sri Lanka naval ship Samudra are participating in exercise Dosti sixteen while Bangladesh is participating as an observer. ठीक है, ये जो एक्सरसाइज है दोस्ती सिक्सटीन ये इंडिया और श्रीलंका के बीच हो रही है और मालदीव्स के बीच में, और साथ में जो बांग्लादेश है वो क्या है, एक ऑब्जर्वर कंट्री के रूप में यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहा है। Next question, who has recently taken over as the president of ASSOCHAM? हाल ही में एसोचैम के अध्यक्ष का पदभार किसने संभाला है? ऑप्शन हैं J S Sidana, Alok Puri, Sanjay Nair, Prem Kumar Garg. Correct option है option number C, Sanjay Nair.
Sovereign Investment Fund chairman Sanjay Nair has been appointed as ASSOCHAM president for 2024-25, succeeding SpiceJet's Ajay Singh. Sovereign Investment Fund के अध्यक्ष संजय नायर को स्पाइस जेट के अध्यक्ष के स्थान पर 2024-25 के लिए एसोचैम अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एसोचैम क्या है? ASSOCHAM is a non governmental trade association and advocacy group based in New Delhi headquarters. This organisation represents the interest of trade and commerce in India. ASSOCHAM नई दिल्ली में जिसका मुख्यालय है, में स्थित एक गैर कानूनी व्यापार संघ और वकालत समूह है। यह संगठन भारत में व्यापार और वाणिज्य के हितों का प्रतिनिधित्व करता है। Next question, who has recently become India top ranked chess player? Top ranked chess player हाल ही में भारत के शीर्ष रैंक वाले शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? Atul Garg, R Praggnanandhaa, D Gukesh, Arjun Arjun Erigaisi. Correct answer है option number D, Arjun Erigaisi. India has new number one as Arjun Erigaisi who climbs to number four in the world, number nine in the world. Bharat को एक नया नंबर एक मिला है जो, क्योंकि अर्जुन एरिगेसी दुनिया में नौवें नंबर पर पहुंच गए हैं और जो विश्वनाथ आनंद है उनकी वर्ल्ड में रैंक है इलेवन और इंडिया में रैंक है सेकंड। ठीक है, next question, National Maritime Day is celebrated every year on which day? राष्ट्रीय समुद्री दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? चार अप्रैल, पाँच अप्रैल, एक मई, दो मई। करेक्ट आंसर है पाँच अप्रैल। Each year on fifth April National Maritime Day is celebrated. प्रत्येक वर्ष पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। This year it is sixty first National Maritime Day of India. यह है भारत का इकसठवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस है वर्ष 2024 में। It is also known as Merchant Navy Day. इसे मर्चेंट नेवी दिवस के नाम से भी जाना जाता है। अगला question, recently a deadliest earthquake of 7.2 magnitude hit which country? हाल ही में 7.2 तीव्रता वाला सबसे घातक भूकंप किस देश में आया? ताइवान, जापान, मलेशिया या नेपाल? इसका करेक्ट आंसर है option number A, Taiwan. A massive earthquake of 7.2 magnitude hits Taiwan. Taiwan में 7.2 तीव्रता का भीषण भूकंप आया। Taiwan is prone to earthquakes as it lies along the Pacific Ring of Fire where 90% of the world's earthquake takes place. Taiwan भूकंप के प्रति संवेदनशील है क्योंकि यह प्रशांत रिंग ऑफ फायर के स्थान पर स्थित है, यह जहाँ से दुनिया के 90% भूकंप आते हैं। रिंग ऑफ फायर क्या है? Ring of Fire is a path along Pacific Ocean characterized by active volcanoes and frequent earthquakes. Ring of Fire प्रशांत महासागर के किनारे का एक मार्ग है जिसमें सक्रिय ज्वालामुखी और बार बार भूकंप आते रहते हैं। Next question, Cnemaspis wangoli wangoghi recently seen in news belongs to which species? Cnemaspis wangoghi हाल ही में समाचारों में देखी गई किस प्रजाति से संबंधित है? ऑप्शंस हैं लिजार्ड, स्पाइडर, फिश या फ्रॉग।
Correct answer है option number A, lizard. Scientist from Thackeray Wildlife Foundation in India discovered Cnemaspis vangoghi, a new lizard species in Tamil Nadu southern Western Ghats. Bharat के, भारत में ठाकरे वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के वैज्ञानिकों ने तमिलनाडु के दक्षिणी पश्चिमी घाट में छिपकली की एक नई प्रजाति सिनेमास्पिस वांगोगी की खोज की। It measures up to 3.4 centimetre. इसकी लंबाई 3.4 सेंटीमीटर है। Preferring rocky habitats, it can be found on buildings and trees. चट्टानी आवासों को पसंद करते हुए यह इमारतों और पेड़ों पर पाया जा सकता है। अगला question, Point Calimere wildlife sanctuary recently seen in news is located in which state? Point Calimere वन्य जीव अभ्यारण्य जो हाल ही में समाचारों में देखा गया वो किस राज्य में स्थित है? Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Maharashtra. Correct option है option number B, Tamil Nadu. The forest department conducted the annual wildlife census at Point Calimere located in Kodiyakkarai, Tamil Nadu. वन्य विभाग, वन विभाग ने तमिलनाडु के कोडियाकराई में स्थित पॉइंट कैलीमेरे में वार्षिक वन्यजीव जनगणना आयोजित की। Also known as Cape Calimere, it's situated on the Coromandel coast about 9 kilometre south of, south of, uh, Vedaranyam. इसे केप कैलीमेरे के नाम से भी जाना जाता है। यह वेदारण्यम से लगभग 9 किलोमीटर दक्षिण में कोरोमंडल तल पर, तट पर स्थित है। तो हम बात किसकी कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं point Calimere wild life sanctuary. ये कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में है। अगला question, India gaming report 2024 recently seen in news released by which organisation? हाल ही में खबरों में रही इंडिया गेमिंग रिपोर्ट 2024 किस संगठन द्वारा जारी की गई है? Interactive, Interactive Entertainment and Innovation Council and WinZO, All India Gaming Federation and Enigma Gaming, All India Gaming Society and B L four Z E Sports, All India Gaming Federation and Dream Eleven. इसका करेक्ट आंसर है option number A, Interactive Entertainment and Innovation Council and WinZO. Research, uh, released by Interactive Entertainment and Innovation Council and WinZO, the report highlights India's dominance in gaming. Interactive Entertainment and Innovation Council और विंजो द्वारा जारी यह रिपोर्ट गेमिंग में भारत के प्रभुत्व पर प्रकाश डालती है। With 568 million users, 568 million users, India leads at the largest gaming market globally and it is projected to hit dollar six billion by 2028. 568 million उपयोगकर्ताओं के साथ भारत वैश्विक स्तर पर सबसे बड़े गेमिंग बाजार के रूप में अग्रणी है, जिसे, जिसके 2028 तक 6 बिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। Next question, recently which country of East Africa was hit by tropical cyclone named Gamane? हाल ही में पूर्वी अफ्रीका का कौन सा देश गैमाने नामक उष्णकटिबंधीय चक्रवात से प्रभावित हुआ? ऑप्शंस हैं मदागास्कर, तंजानिया, केन्या या मॉरिशियस। करेक्ट आंसर है option number A, Madagascar.
Tropical cyclone Gamane struck Madagascar, claiming 18 lives and displacing thousand reported by the country's disaster management office. देश के आपदा प्रबंधन कार्यालय की रिपोर्ट के अनुसार उष्णकटिबंधीय चक्रवात गमाने ने मेडागास्कर में 18 लोगों की जान ले ली और हजारों लोगों को विस्थापित कर दिया। मेडागास्कर क्या है? Madagascar the world's second largest island, it spans over around five lakh ninety two thousand eight hundred square kilometre in the Indian Ocean. Madagascar दुनिया का सब, दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है जो हिंद महासागर में पाँच लाख बानवे हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। Next question, what is J slab ballastless track system recently seen in news? हाल ही में समाचारों में देखा गया J slab ballastless track system क्या है? To analyse the impacts of industrial pollutants on public health, system that promotes agricultural exports at grassroot level, type of railway track for high speed trains, to study the prevalence of infectious disease in rural areas. Correct answer है option number C, type of railway track used for high speed trains. India is adopting the J slab ballastless track system for the Mumbai Ahmedabad bullet train project, making its debut in the country. Bharat Mumbai Ahmedabad bullet train परियोजना के लिए जे स्लैब मिट्टी रहित ट्रैक प्रणाली का को अपना रहा है, जो देश में इसकी शुरुआत है। Benefits include enhanced stability, reduced maintenance and a smoother ride for passengers due to its uniform surface. लोगों लाभों में बढ़ी हुई स्थिरता, कम रखरखाव और इसकी समान स्तर के कारण यात्रियों के लिए आसान सवारी शामिल है। चलिए अपने बारे में बताते हैं हम लोग। हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो daily GK daily current affairs at the rate Priyam tutorials के नाम से है। हम दो हज़ार टू थाउजेंड टेन से ऑफलाइन थे, इस साल हम लोग ऑनलाइन लॉन्च किए हैं अपना प्लेटफॉर्म। यहाँ पर हम डेली बेसिस पर GK और current affairs के क्वेश्चंस पोस्ट करते हैं और साथ में कुछ मोटिवेशनल वीडियोस जिनसे कि आपको अंदरूनी मोटिवेशन मिलेगा वो पोस्ट करते हैं डेली बेसिस पर। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर प्रेस भी कर दें, क्योंकि हम जब भी नया वीडियो लाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलना चाहिए। ठीक है। और ये जो हम current affairs का सेशन आज जो सेशन लेकर आए हैं, ऐसा ही एक सेशन और हम दो या तीन मई को लॉन्च करेंगे, दो या तीन मई को लेकर आएंगे, जहां पर हम सोलह अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल के बीच में जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, जो महत्वपूर्ण current affairs हैं, वो डिस्कस करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल पर प्रेस भी कर दीजिए। और अगर आप सेशन अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन की वैरायटी आपको पसंद आ रही है, क्योंकि हम हिंदी में भी डिस्कस कर रहे हैं, इंग्लिश में भी डिस्कस कर रहे हैं, तो सेशन को आप लाइक करें और साथ में अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिलीज़, अपने साथ के जो लोग हैं जो कंपटीशन की तैयारी में लगे हुए हैं, उनको शेयर ज़रूर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number forty one.
मारवा कैंडी बांध किस राज्य में स्थित है? Marwa Kandi dam recently seen in news is located in which state? Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Maharashtra, Telangana. Correct answer is option number A, Tamil Nadu. With fishing halted, the migratory birds flock to Marvakandy dam in Nilgiris. मछली पकड़ना बंद होने से प्रवासी पक्षी नीलगिरी के मारवाकंडी बांध की ओर आने लगे हैं। Situated 35 kilometre from the Ooty in Tamil Nadu, it was constructed in 1951। Tamil Nadu में ऊटी से 35 किलोमीटर दूर स्थित इसका निर्माण 1951 में किया गया था। This dam serves as the main water source for the Moyar hydroelectric power house, attracting diverse avian species during migratory seasons. यह बांध मोयार जल विद्युतीय बिजलीघर के लिए मुख्य जल स्रोत के रूप में कार्य करता है, जो प्रवासी मौसम के दौरान विविध पक्षी पक्षी प्रजातियों को आकर्षित करता है। Next question, recently where was the Nepal India international Sanskrit conclave held? हाल ही में भारतीय नेपाल नेपाल भारत अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत कॉन्क्लेव कहाँ आयोजित किया गया? Pokhara Nepal, New Delhi India, Kathmandu Nepal, Varanasi India. Correct answer is option number C, Kathmandu Nepal. The 3-day Nepal India International Sanskrit Conclave in Kathmandu organized by Niti Anusandhan Pratishthan Nepal along with India's Central Sanskrit University and India Foundation saw over 120, 120 experts participating. Kathmandu में नीति अनुसंधान प्रतिष्ठान नेपाल द्वारा दिल्ली के केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय और इंडिया फाउंडेशन के साथ आयोजित तीन दिवसीय नेपाल भारत अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत कॉन्क्लेव में 120 से अधिक विशेषज्ञों ने भाग लिया। इसका एम था the initiative aims to strengthen cultural ties and preserve Sanskrit heritage. इस पहल का उद्देश्य सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करना और संस्कृत विरासत को संरक्षित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what is A I Hume recently seen in news? हाल ही में खबरों में नजर आए ए आई ह्यूम क्या है? Use of A I to find and predict financial frauds, world's first conversational A I with emotional intelligence, it provides real time update on election results, humanoid robot. तो करेक्ट आंसर होगा option number B, world's first conversational A I with emotional intelligence. Hume, a New York based research lab, unveiled the first emotionally intelligent conversational AI named Empathic Voice Interface EVI. New York स्थित अनुसंधान प्रयोगशाला ह्यूम ने एम्पैथिक वॉइस इंटरफेस नाम से पहली भावनात्मक रूप से बुद्धिमान वार्तालाप एआई का अनावरण किया। By analysing speech nuances it can determine when to speak and generate empathic language. Bharat की बारीकियों का, भाषण की बारीकियों का विश्लेषण करके, भाषण की बारीकियों का विश्लेषण करके यह निर्धारित कर सकता है कि कब बोलना है और सहानुभूतिपूर्वक भाषा उत्पन्न करनी है। ठीक है, यानी कि ये वर्ल्ड का फर्स्ट एआई है जो कि इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ लॉन्च किया गया है। What is Senna spectabilis recently seen in news? हाल ही में समाचारों में देखी गई सेना स्पेक्टेबिलिस क्या है? Highly invasive tree, asteroid, exoplanet या black hole? It is a highly invasive tree. The forest department is eradicating Senna spectabilis, a highly invasive tree from Mudumalai Tiger Reserve MTR. यानी कि वन विभाग मुडुमलाई टाइगर रिजर्व एमटीआर से अत्यधिक आक्रामक पेड़ सेना स्पेक्टाबिलिस को ख़त्म कर रहा है। Originally introduced as ornamental trees by private estates, the Madras High Court ordered their removal due to ecological impact and impact on logical reserves. Reserves. Despite medical uses, including treating ringworm <clears throat> and foodborne pathogens, its removal is necessary for preserving local ecology. मूल रूप से निजी संपदा द्वारा सजावटी पेड़ों के रूप में पेश किए गए मद्रास उच्च न्यायालय ने स्थानीय भंडार पर पारिस्थितिक प्रभाव के कारण इसको हटाने का आदेश दिया है। दाद और खाद जनित रोज रोगजनकों के उपचार सहित औषधीय उपयोगों के बावजूद स्थानीय पारिस्थितिकी को संरक्षित करने के लिए इसको हटाना आवश्यक है। Next question, which state of India recently witness the swell waves? Bharat के किस राज्य में हाल ही में प्रफुल्लित लहरें देखी गईं? महाराष्ट्र, केरला, गुजरात या आंध्र प्रदेश? करेक्ट आंसर है option number B, Kerala. Swell waves inundated coastal areas in central and southern Kerala due to distant storm winds termed Kalakadal. दूर स्थित तूफानी हवाएं जिन्हें कलाकडल कहा जाता है के कारण मध्य और दक्षिणी केरल में प्रचंड लहरों ने तटीय क्षेत्रों को जलमग्न कर दिया। The waves flooded beaches in Thiruvananthapuram, Kollam, Alappuzha and Thrissur district, promoting district level disaster management to alert. लहरों के कारण तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, अलापुझा और त्रिशूर जिलों में समुद्र तटों पर पानी भर गया, जिससे जिला स्तरीय आपदा प्रबंधन को सतर्क होना पड़ा। Next question, R E C limited, R E C limited recently won the S K C H E S G award 2024 comes under which ministry? R E C limited इसने हाल ही में S K O C H E S G award 2024 जीता, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ऑप्शन है ministry of power, ministry of defence, ministry of agriculture, ministry of corporate affairs. इसका आंसर है option number A, ministry of power.
R E C Limited, a Ministry of Power entity, clients clinch the S K O C H E S G award 2024 in renewable energy financing. This accolade, this accolade acknowledges REC's dedication to sustainable financing, driving the shift towards renewable energy. यह सम्मान अक्षय ऊर्जा की ओर बदलाव को प्रेरित करते हुए टिकाऊ वित्त पोषण के प्रति आरईसी के समर्पण को स्वीकार करता है। Next question, recently which institution establish the Digital India Trust Agency Digita as a new tool to combat combat cyber crime? हाल ही में किस संस्था ने साइबर अपराध से निपटने के लिए एक नए उपकरण के रूप में Digital India Trust Agency Digita की स्थापना की? आरबीआई, सीबीआई, सेबी या नाबार्ड? करेक्ट ऑप्शन है option number A, RBI. The Reserve Bank of India plans to establish the Digital India Trust Agency to encounter cyber crime, focusing on legal app approval and curbing illegal loan apps. भारतीय रिजर्व बैंक साइबर अपराध से निपटने के लिए Digital India Trust Agency Digita स्थापित करने की योजना बना रहा है, जो कानूनी ऐप अनुमोदन पर ध्यान केंद्रित करेगा और अवैध ऋण ऐप्स पर अंकुश लगाएगा। Digita aims to centralize verification of digital lending apps, ensuring compliance with RBI regulation. Digita का उद्देश्य आरबीआई नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए डिजिटल ऋण लोन देने वाले ऐप्स के सत्यापन को केंद्रीकृत करना है। अगला question, what is bridge fuel recently seen in news? हाल ही में समाचारों में देखा गया ब्रिज फ्यूल क्या है? Natural gas, coal, wind energy या solar energy? Correct answer option number A, natural gas. Natural gas is often termed as a bridge fuel, aiding countries in transiting from coal and oil to renewable energy. प्राकृतिक गैस को अक्सर कोयला और तेल के नवीनकरणीय ऊर्जा के रूप में देशों की सहायता करने वाले पुल ईंधन कहा जाता है। As society shifts towards cleaner energy cleaner energy bridge fuels like natural gas aims to minimize environmental impact. जैसे जैसे समाज स्वच्छ ऊर्जा की ओर बढ़ रहा है, प्राकृतिक गैस जैसे पुल ईंधन का उद्देश्य पर्यावरणीय प्रभाव को कम करना है। While natural gas emits less greenhouse gases, its role as bridge fuel also hinges on factors like enhancing energy independence and reducing pollution cost. जबकि प्राकृतिक गैस कम ग्रीनहाउस गैसों का उत्सर्जन करती है, पुल ईंधन के रूप में इसकी भूमिका ऊर्जा स्वतंत्रता को बढ़ाने और प्रदूषण लागत को कम करने जैसे कारकों पर भी निर्भर करती है। Next question, recently which airport became the fourteenth airport in India to launch the Digi Yatra system? हाल ही में कौन सा हवाई अड्डा डिजी यात्रा प्रणाली शुरू करने वाला भारत का चौदहवां हवाई अड्डा बन गया? ऑप्शंस हैं Jayaprakash Narayan airport Bihar, Shaheed Bhagat Singh international airport Chandigarh, Manohar international airport Goa या देवी अहिल्याबाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट मध्य प्रदेश। इसका करेक्ट आंसर है option number C, Manohar international airport Goa.
The Manohar International Airport Goa joins thirteen other in India adapting the Digi Yatra system, enhancing travel convenience. Manohar हवाई अड्डा गोवा यात्रा सुविधा को बढ़ावे, बढ़ाते हुए डिजी यात्रा प्रणाली को अपनाने वाला भारत का, भारत के तेरह अन्य हवाई अड्डों में शामिल हो गया, यानी कि तेरह पहले से थे, ये चौदहवां बन गया है। Launched by Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia, it utilizes facial recognition to streamline passenger verification, reducing wait times and simplifying procedures. केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा लॉन्च किया गया यह यात्री सत्यापन को सुव्यवस्थित करने, प्रतीक्षा समय को कम करने और प्रति, प्रतिक्रिया, प्रक्रियाओं को सरल बनाने के लिए चेहरे की पहचान का उपयोग करता है। At the airport, scanning the boarded passes initiates facial recognition for seamless entry. हवाई अड्डे पर बोर्डिंग पास को स्कैन करने से निर्बाध प्रवेश के लिए चेहरे की पहचान शुरू हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। Which state government recently initiate the rice fallow management project? हाल ही में किस राज्य सरकार ने चावल परती प्रबंधन परियोजना शुरू की? ऑप्शन हैं बिहार, उड़ीसा, झारखंड या उत्तर प्रदेश। करेक्ट आंसर है option number B, Orissa. The Odisha government initiated the rice fallow management project pioneering sustainable crop practices nationally. राष्ट्रीय सरकार, उड़ीसा सरकार ने चावल परती प्रबंधन परियोजना शुरू की जिसने राष्ट्रीय स्तर पर टिकाऊ फसल प्रथाओं का नेतृत्व किया। Targeting eight crops including green gram and mustard, it promotes regenerative agriculture through eco friendly inputs like biofertilizers and integrated pest management. मूंग और सरसों सहित आठ फसलों को लक्षित करते हुए यह जैव उर्वरक और एकीकृत कीट प्रबंधन जैसे पर्यावरण अनुकूल इनपुट के माध्यम से पुनर्योजी कृषि को बढ़ावा देता है। This initiative signifies a crucial step towards sustainable crop intensification and ecosystem health. यह पहल स्थायी फसल गहनता की पारिस्थितिकी तंत्र की तंत्र स्वास्थ्य की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम का प्रतीक है। अगला question, recently archaeologist from Kerala University unearthed a five fifty two hundred year old Harappan settlement at which place? हाल ही में केरल विश्वविद्यालय पुरातत्वविदों ने किस स्थान पर बावन साल पुरानी हड़प्पा बस्ती का पता लगाया? ऑप्शन है परताबेट गुजरात, बिराना हरियाणा, देसलपुर गुजरात, हिसार हरियाणा। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए परताबेट। तो the archaeologist from Kerala University recently uncovered a 52 year old Harappan settlement at Partabet near Juna Khatiya, Gujarat. Kerala विश्वविद्यालय के पुरातत्वविदों ने हाल ही में गुजरात के जूना खटिया के पास परताबेट में बावन साल पुरानी हड़प्पा बस्ती का पता लगाया। The recent excavation revealed skeletons, pottery, animal bones, semi precious stones, terracotta spindle whorls, copper and various tools.
हाल ही की खुदाई में कंकाल, मिट्टी के बर्तन, जानवरों की हड्डियाँ, अर्धकीमती पत्थर, टेराकोटा स्पिंडल भंवर, तांबा और विभिन्न उपकरण मिले हैं। Next question, which country recently declare the El Nino inducted induced drought a national disaster? हाल ही में किस देश ने एल नीनो प्रेरित सूखे की राष्ट्रीय सूखे को राष्ट्रीय आपदा घोषित किया है? Botswana, Namibia, Mozambique, Zimbabwe. Correct option is option number D, Zimbabwe. Zimbabwe along with Zambia and Malawi has declared a state of disaster due to severe drought. Zambia और मल, मलावी के साथ जिम्बाब्वे ने गंभीर सूखे के कारण आपदा की स्थिति घोषित कर दी है। President Emmerson Mnangagwa attributes it to an El Nino induced drought affecting over 80% of Zimbabwe. राष्ट्रपति एमरसन मांगवा ने इस इसका श्रेय अल नीनो प्रेरित सूखे को दिया है जो जिम्बाब्वे के 80% से अधिक हिस्सों को प्रभावित करता है। अगला question, recently who was awarded the fifteenth CIDC Vishwakarma award 2024 for corporate social responsibility contribution? हाल ही में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व को योगदान के लिए पंद्रहवें सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन है NHPC, power grid, SJVN limited, NTPC. Correct answer है option number C, SJVN limited. SJVN Limited received the fifteenth CIDC Vishwakarma Award 2024 for corporate social responsibility contribution. SJVN Limited को कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व योगदान के लिए पंद्रहवां सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 प्राप्त हुआ। The company also secured the achievement for social development and creating impact and the CIDC Partners in Progress Trophy. Company ने सामाजिक विकास और प्रभाव पैदा करने के लिए उपलब्धि पुरस्कार और CIDC Partners in Progress Trophy भी हासिल की। Next question, which organization has recently introduced a new AI model known as voice engine that can replicate any voice in any language? किस संगठन ने हाल ही में एक नया एआई मॉडल पेश किया है जिसे वॉइस इंजन के नाम से जाना जाता है, जो किसी भी भाषा में किसी भी आवाज़ को दोहरा सकता है? ऑप्शन है deep mind, open AI, machine intelligence research institute, IBM. Correct option है option number B, open AI. तो OpenAI unveils voice engine, a ground breaking AI capable of mimicking any voice in any language. Open AI ने वॉइस इंजन का अनावरण किया, एक अभूतपूर्व एआई जो किसी भी भाषा में किसी भी आवाज़ की नकल करने में सक्षम है। Users upload short audio samples to generate speech in the same voice. उपयोगकर्ता एक ही आवाज़ में भाषण भाषण उत्पन्न करने के लिए लघु ऑडियो नमूने अपलोड करते हैं। Next question, what is the name of world's oldest man that died at the age of 114 recently? विश्व में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का क्या नाम है जिनका हाल ही में 114 वर्ष की आयु में निधन हुआ? John Tinniswood, Juan Vicente Perez Mora, Yukichi Chuangi, एंगे Eugene Blanchard. Correct answer option number B, Juan Vicente Perez Mora. Juan Vicente Perez Mora. Juan Vicente Perez Mora recognised by Guinness As a world's oldest man passes away shortly before his 115th birthday. Guinness द्वारा दुनिया के सबसे बुजुर्ग गिनीज द्वारा दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में पहचाने जाने वाले जुआन विसेंट पेरेज मुरा का उनके 115वें जन्मदिन से कुछ समय पहले निधन हो गया। His longevity secrets include hard work, early bed times and a daily glass of aguardente. उनकी लंबी आयु के रहस्यों में कड़ी मेहनत, जल्दी सोना और रोजाना एक गिलास एग्वार्डेंट शामिल है। Next question, recently which country developed the world's most powerful laser? हाल ही में किस देश ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर विकसित किया? ऑप्शंस हैं ऑप्शंस हैं बुल्गारिया, एस्टोनिया, रोमानिया, स्वीडन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आंसर है option number C, Romania. Romania has developed the world's most powerful laser which is a part of European Union's infrastructure ELI project. Romania ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर विकसित किया है जो यूरोपीय संघ के इंफ्रास्ट्रक्चर एलआई प्रोजेक्ट का हिस्सा है। The laser called the extreme light infrastructure nuclear physics ELINP laser is located in Măgurele, Romania near Bucharest. Laser जिसे extreme light infrastructure nuclear physics ELINP laser कहा जाता है वो बुचारेस्ट के पास रोमानिया के मागुरेले में स्थित है। Next question, Sannati Sannati Buddhist site recently seen in news is located in which state? हाल ही में खबरों में रही सन्नति बुद्धिस्ट साइट किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन हैं कर्नाटका, उड़ीसा, बिहार या Kerala. Correct option option number A, Karnataka. The Sannati Buddhist site discovered in the 1990s by ASI excavations underwent neglect until a restoration project in 2022. 1990 के दशक में एएसआई की खुदाई में खोजा गया सन्नति बौद्ध स्थल 2022 में पुनर्स्थापना परियोजना तक उपेक्षा का शिकार रहा। Situated by the Bhim river near Kanganhalli in Kalaburagi, Karnataka, it's it's renowned for it's renowned for Chandrala Parameshwari temple. Karnataka के कालाबुरागी में कंगनहल्ली के पास भीमा नदी के किनारे स्थित यह चंद्रला परमेश्वरी मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। An inscription in Prakrit using Brahmi script was also unearthed. Brahmi लिपि का उपयोग करते हुए प्राकृत की में एक शिलालेख भी खोजा गया था। Next question, Papikonda national park recently seen in news is located in which state? हाल ही में खबरों में रहा पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरला, तमिलनाडु। करेक्ट आंसर है option number A, Andhra Pradesh. The Andhra Pradesh government is taking measures to prevent forest fires in Papikonda national park receiving technical assistant. Andhra Pradesh सरकार तकनीकी सहायता प्राप्त करके पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान के जंगल की आग को रोकने के लिए उपाय कर रही है। Established as the wildlife sanctuary in 1978 and upgraded to a national park in 2008. It's recognized as an important bird and biodiversity area by BirdLife International. 1978 में एक वन्यजीव अभयारण्य के रूप में स्थापित और 2008 में एक राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड किया गया। इसे बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा एक महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र के रूप में मान्यता दी गई है। Next question, recently yoga Mahotsav has been organised at which place? हाल ही में योगा महोत्सव का आयोजन किस स्थान पर किया गया? Indore Madhya Pradesh, Pune Maharashtra, Ayodhya Uttar Pradesh, Jaisalmer Rajasthan. Correct option option number B, Pune Maharashtra. The Yoga Utsav at Wadia sports college ground Pune mark the 75 day countdown from the international day of yoga. Pune के वाडिया कॉलेज स्पोर्ट्स ग्राउंड में योग महोत्सव के अंतर्राष्ट्रीय दिवस, योग दिवस की पिचहत्तर दिवसीय उल्टी गिनती को चिन्हित किया। This event showcase the increasing significance of yoga in promoting individual and social in individual and societal wellbeing, highlighting enthusiasm for practice and benefits. इस कार्यक्रम ने व्यक्तिगत और सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देने में योग के बढ़ते महत्व को प्रदर्शित किया, इसके अभ्यास और लाभों के प्रति उत्साह को उजागर किया। Next question, which country has recently declared a federal emergency in Orenburg region due to Ural river flooding Orsk? हाल ही में किस देश ने ओर्स्क में यूराल नदी की बाढ़ के कारण ओरेनबर्ग क्षेत्र में संघीय आपातकाल घोषित किया? Ukraine, Kazakhstan, Russia, Tajikistan. Correct option option number C, Russia. Russia declared a federal emergency in southern Orenburg due to Ural river flooding Orsk, leading to the evacuation of thousands. Ural नदी में ओर्स्क में बाढ़ आने के कारण रूस ने दक्षिणी ओरेनबर्ग में संघीय आपातकाल घोषित कर दिया, जिससे हजार लोगों को निकाला गया। The Ural river spanning two four two eight kilometre through Russia and Kazakhstan serves as a continental boundary between Europe and Asia. Ural नदी रूस और कजाकिस्तान से होकर 2428 किलोमीटर तक फैली हुई है, जो यूरोप और एशिया के बीच एक महाद्वीपीय सीमा के रूप में कार्य करती है। Next question, Sukhna wildlife sanctuary recently seen in news is located in which UT और स्टेट? हाल ही में खबरों में रहा सुखना वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन है Chandigarh, Ladakh, Orissa, Uttarakhand. Correct answer option number A, Chandigarh. The centre has issued a draft notification delineating an economically sensitive zone around Sukhna wildlife sanctuary Chandigarh. केंद्र ने चंडीगढ़ के सुखना वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील क्षेत्र को रेखांकित करते हुए एक मसौदा अधिसूचना जारी की है। E S Z are wider, vital and delicate areas near protected zones designated by central government under the Environment Protection Act 1986. S E S Z संरक्षित क्षेत्रों के पास महत्वपूर्ण और नाजुक क्षेत्र हैं जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत नामित किया गया है। Next question, Peter Pellegrini recently become the new president of which country? Peter Pellegrini हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? नॉर्वे, स्लोवाकिया, डेनमार्क या Romania? Correct option option number B, Slovakia. Peter Pellegrini wins the election presidential election defeating liberal Ivan Korcok.
पीटर पेलेग्रिनी ने उदारवादी इवान कोर्कोव को हराकर राष्ट्रपति चुनाव जीता। With 53.85% of the vote Pellegrini pledges to maintain Slovakia's peace stance. 53.85% Vote के साथ पेलेग्रिनी ने स्लोवाकिया के शांति रुख को बनाए रखने की प्रतिज्ञा की। He becomes the sixth president since independence in 1993, succeeding Zuzana Čaputová. वह उन्नीस सौ तिरानवे में आज़ादी के बाद जुजाना कपुतोवा के बाद छठे राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उससे पहले हमको बताते चलें कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है और जो हमारा यूट्यूब चैनल है वो daily GK daily current affairs at the rate Priyam tutorials के नाम से है। यहाँ पर हम डेली बेसिस पर GK और current affairs के सेशंस लेकर आते हैं। साथ ही हम कुछ मोटिवेशनल वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड करते हैं, जिससे कि आपको अंदर से मोटिवेशन महसूस हो और आप एग्जाम्स को अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक कर पाएँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी प्रेस कर दीजिए, इससे आपको डेली बेसिस पर जो हम वीडियोस अपलोड करते हैं उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप उन वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। साथ में अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन का कवरेज अच्छा लग रहा है, सेशन को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर भी करें ताकि वो लोग भी ये नॉलेज गेन कर पाएँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। Recently where was the first ever trilateral service planning conference called Parivartan Chintan held? हाल ही में परिवर्तन चिंतन नामक पहला त्रिपक्षीय सेवा योजना सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई या Bengaluru? Correct answer option number A, Delhi. The inaugural Parivartan Chintan tri service armed forces planning conference convened in New Delhi, organised by Union Ministry of Defence. केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली में उद्घाटन परिवर्तन चिंतन त्रिसेवा सशस्त्र बल योजना सम्मेलन आयोजित किया गया। Chaired by Chief of Defence Staff General Anil Chauhan, it sought to foster jointness, integration and readiness for future conflicts through innovative reforms and initiatives. Chief of Defence Staff General Anil Chauhan की अध्यक्षता में इसने नवीन सुधारों और पहलों के माध्यम से भविष्य के संघर्षों के लिए संयुक्तता, एकीकरण और तत्परता को बढ़ावा देने की मांग की। Next question, who is the author of the book the idea of democracy? The idea of democracy पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है दीपेंद्र मोदी, सैम पिट्रोडा, अरुंधति रॉय, जे के रॉलिंग। इसका करेक्ट आंसर है option number B, Sam Pitroda. Sam Pitroda, he is the renowned author behind The Idea of Democracy, a book that delves into the current state of democracy and its potential challenges, particularly in countries like India and the United States. Sam Pitroda वह द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी के प्रसिद्ध लेखक हैं। यह पुस्तक लोकतंत्र की वर्तमान स्थिति और इसकी संभावित चुनौतियों पर प्रकाश डालती है, खासकर भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
Who has been appointed as the new CEO and managing director of Wipro? Wipro के नए सीईओ और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Rajesh Gopinathan, Rishad Premji, Srinivas Pallia, Abidali Neemuchwala. Correct option option number C, Srinivas Pallia. तो Srinivas Pallia has been appointed as the new chief executive officer and MD of Wipro, succeeding Thierry Delaporte. Srinivas Pallia को थियरी डेलापोर्टे के स्थान पर विप्रो का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। Next question, World Health Day is observed annually on April seventh, marking the foundation day of the World Health Organization in 1948. What is the theme of the World Health Day in 2024? विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष सात अप्रैल को मनाया जाता है, जो 1948 में विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना तिथि को चिन्हित करता है। 2024 में विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम क्या है? Health for all, my health my life, healthy living healthy planet, wellness for everyone. Correct answer option number B है my health my right. In 2024, the theme of World Health Day is My Health My Right, focusing on the fundamental human right to access quality healthcare, education and information. 2024 में विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार है, जो गुणवत्तापूर्वक गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा और सूचना तक पहुंच के मौलिक मानव अधिकार पर केंद्रित है। Next question, when is National Siblings Day celebrated? राष्ट्रीय भाई बहन दिवस कब मनाया जाता है? आठ अप्रैल, नौ अप्रैल, दस अप्रैल, ग्यारह April. Correct answer option number D C, दस April. National Siblings Day, a day to celebrate the unique bond between brothers and sister, falls on tenth April 2024. भाई बहन दिवस भाइयों और बहनों के बीच अद्वितीय बंधन का जश्न मनाने का दिन दस अप्रैल 2024 को पड़ता है। This day promotes, this day provides a fun and a meaningful opportunity to appreciate the special connection we share with our siblings regardless of their quirks और ओकेजनल एनोएंसेस। यह दिन हमारे भाई बहन के साथ साझा किए गए विशेष संबंध की सराहना करने का एक मज़ेदार और सार्थक अवसर प्रदान करता है, भले ही उनकी विचित्रताओं या कभी कभार होने वाली परेशानियों के बावजूद। It is a day to celebrate the joy and laughter that comes with having siblings. यह भाई बहन होने से मिलने वाली खुशी और हंसी का जश्न मनाने का दिन है। Next question, recently the sitar and tanpura made in Miraj city of which state has been received the GI tag. हाल ही में किस राज्य के मिराज शहर में बने सितार और तानपुरा का को जीआई टैग प्राप्त हुआ? Maharashtra, Kerala, Gujarat, Andhra Pradesh. Correct answer है option number A, Maharashtra. Recently, the sitar and tanpura made in Miraj, a small town in Sangli district of Maharashtra, has been given the geographical indication GI tag. हाल ही में महाराष्ट्र के सांगली जिले में एक छोटे से शहर मिराज में बने सितार और तानपुरा को भौगोलिक संकेत जीआई टैग दिया गया है। Next question, where has apricot blossom festival started? हाल ही में एप्रिकोट ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ शुरू हुआ है? Uttarakhand, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Ladakh. Correct answer option number D, Ladakh.
Apricot blossom festival is a vibrant celebration in Ladakh region during which Ladakh tourism invites people to join the festivities holding immense cultural significance. खुबानी फूल उत्सव लद्दाख क्षेत्र में एक जीवंत उत्सव है जिसके दौरान जिसके दौरान लद्दाख पर्यटन लोगों को अत्यधिक सांस्कृतिक महत्व वाले उत्सव में शामिल होने के लिए आमंत्रित करता है। The festival aims to share the local tradition of apricot blossoms with outsiders through food food music shopping games and dances. उत्सव का उद्देश्य भोजन, संगीत, खरीदारी, तेल और नृत्य के माध्यम से खुबानी के फूलों की स्थानीय परंपरा को बाहरी लोगों के साथ साझा करना है। Next question, where has the Indian Coast Guard recently inaugurated the aquatic centre? भारतीय तटरक्षक बल ने हाल ही में कहाँ जलीय केंद्र का उद्घाटन किया? केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या Gujarat? Correct answer option number B, Tamil Nadu. Indian Coast Guard Director General Rakesh Pal inaugurated the Indian Coast Guard Aquatic Centre at ICGS Mandapam near Rameswaram, Tamil Nadu. भारतीय तटरक्षक महानिदेशक राकेश पाल ने तमिलनाडु के रामेश्वरम के पास आईसीजीएस मंडपम में भारतीय तटरक्षक जलीय केंद्र का उद्घाटन किया। Next question, recently which country's John Tinniswood who has been declared the world's oldest living person? हाल ही में किस देश के जॉन टेनिसवुड को विश्व का सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति घोषित किया गया है? England, Japan, USA, Philippines. Correct option है option number A, England. 111 year old John Alfred Tinniswood becomes world's new oldest man. दो एक सौ ग्यारह वर्षीय जॉन अल्फ्रेड टेनिसवुड दुनिया के नए सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बने हैं। He is from England. आपको याद हो हमने पीछे एक क्वेश्चन देखा था, पीछे एक क्वेश्चन देखा जहाँ पे 114 ईयर्स का जो इंसान था उसकी 115वें जन्मदिन से कुछ दिन पहले ही मृत्यु हो गई। तो उनके मृत्यु के बाद जॉन अल्फ्रेड टेनिसवुड जो कि इंग्लैंड के हैं वो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बन गए हैं आज की डेट में। Next question, who has become the India's first female jury member at Paris Olympics? Paris Olympics में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य कौन बनी है? ऑप्शन है कर्णम मल्लेश्वरी, पीटी उषा, बिल्किस मीर, अभिनव बंदा अभिनव बिंद्रा। करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है Bilkis Bir, Bilkis Mir. Bilkis Mir from Jammu and Kashmir is set to create history as the first woman from India to serve as a jury member at the at this year Summer Olympics in Paris scheduled from July 26 to August 11। यानी कि जम्मू कश्मीर की बिल्किस मीर इस साल 26 जुलाई से 11 अगस्त तक पेरिस में होने वाली ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में सेवा करने वाली भारत की पहली महिला के रूप में इतिहास रचने के लिए तैयार हैं। She is the first person from India to be appointed as a jury member at the Paris Olympics. Bilkis, who also served as the jury member in the at the previous year's Asian Games in Hangzhou, Hangzhou, China.
Means वह पेरिस ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली भारत की पहली व्यक्ति हैं। बिल्किस ने पिछले साल चीन के हांगझू में एशियाई खेलों में जूरी सदस्य के रूप में काम किया था। Next question, recently Gangu Ramsay passed away, who was he? हाल ही में गंगू रामसे का निधन हो गया, वह कौन थे? Scientist, writer, musician, cinematographer. Correct option option number D, cinematographer. Gangu Ramsay, the second eldest son of F U Ramsay, passed away in Mumbai. He was 83 years old. F U Ramsay के दूसरे सबसे बड़े बेटे गंगू रामसे का मुंबई में निधन हो गया, वह तिरासी वर्ष के थे। Gangu Ramsay was a renowned cinematographer and film maker who was part of iconic Ramsay brothers banner. Gangu Ramsay एक प्रसिद्ध छायाकार और फिल्म निर्माता थे जो प्रतिष्ठित रामसे ब्रदर्स बैनर का हिस्सा थे। He contributed to over 50 iconic films under his production house. उन्होंने अपने प्रोडक्शन हाउस के तहत 50 से अधिक प्रतिष्ठित फिल्मों में योगदान किया। Next question, Neptis philara recently discovered for the first time in India in Tel Valley wildlife sanctuary belongs to which species? हाल ही में टेल वैली वन्यजीव अभयारण्य में भारत की में पहली बार खोजी गई नेप्टिस फिलारा किस प्रजाति से संबंधित है? Butterfly, spider, fish, snake. Correct answer है option number A, butterfly. Neptis philara, a rare butterfly species known as the long streak sailor, was recently discovered in India's Tel Valley Wildlife Sanctuary. Neptis philara एक दुर्लभ तितली प्रजाति जिससे लंबी लकीर नाविक के रूप में जाना जाता है, हाल ही में भारत के टेल वैली वन्यजीव अभयारण्य में खोजी गई थी। Part of, part of, Nymphalidae family, it thrives in habitats like evergreen forest and rocky streams, marking a significant addition to India's biodiversity. Nymphalidae परिवार का हिस्सा यह सदाबहार जंगलों और चट्टानी नदियों जैसे आवासों में पनपती है, जो भारत के जैव विविधता में एक महत्वपूर्ण वृद्धि का प्रतीक है। Next question, recently which organisation recommended imposing an anti dumping duty on sodium cyanide? हाल ही में किस संगठन ने सोडियम साइनाइड पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाने की सिफारिश की? Option W T O, I M F, D G T R या U N C T A D. Correct option is option number C, D G T R, Directorate General of Trade Remedies. The Director General of Trade Remedies has recommended a 5-year anti-dumping duty on sodium cyanide imported from China, the European Union, Japan and Korea. व्यापार उपचार महानिदेशक निदेशक ने चीन, यूरोपीय संघ, जापान और कोरिया से आयातित सोडियम साइनाइड पर 5 साल के एंटी डंपिंग शुल्क की सिफारिश की। The investigation conducted under the Custom Tariff Act and the rules cited suppressed prices, production declines and financial losses for domestic industry. सीमा शुल्क टैरिफ अधिनियम के और नियमों के तहत की गई जांच में घरेलू उद्योग के लिए दबी हुई कीमतें, उत्पादन में गिरावट और वित्तीय घाटे का हवाला दिया गया है। Next question, recently which country introduced a new gold backed currency Z I G? हाल ही में किस देश ने नई स्वर्णिम समुद्रित समर्थित मुद्रा जेड आई जी शुरू की? Nigeria, Zimbabwe, Senegal, Tanzania. Correct option है option number B, Zimbabwe. Zimbabwe Z I G, a new gold backed currency, saw 0.2% strengthening to 13.53 per US dollar following its debut. Zimbabwe की जेड आई जी एक नई सोना समर्थित मुद्रा अपनी शुरुआत के बाद 0.2% मजबूत होकर फिफ्टीन थर्टीन पॉइंट फाइव थ्री प्रति अमेरिकी डॉलर की हो गई है हो गई है। The Reserve Bank of Zimbabwe's website publish the data highlighting the country's ongoing efforts to establish a stable local currency. Reserve Bank of Zimbabwe की वेबसाइट ने यह डेटा प्रकाशित किया जिसमें स्थिर स्थानीय मुद्रा स्थापित करने के लिए देश में चल रहे प्रयासों पर प्रकाश डाला है। Next question, what kind of satellite is T SAT one A recently seen in news? हाल ही में खबरों में रहा T S eighty one A किस प्रकार का उपग्रह है? Earth observation satellite, climate monitoring satellite, communication satellite, navigation satellite. तो ये करेक्ट ऑप्शन है option number A, earth observation satellite. Tata Advance System Limited T S L T A S L launch T S eighty one A an optical sub metre resolution earth observation satellite with SpaceX Falcon nine rocket. Tata Advance System Limited ने स्पेस एक्स के फाल्कन नाइन रॉकेट के साथ एक ऑप्टिकल सब मीटर रेजोल्यूशन पृथ्वी अवलोकन उपग्रह T S eighty one A launch किया। Assembled in Karnataka, it marks the private sector's first foray in military satellite development, complementing India's existing ISRO built spy satellites. Karnataka में स्थापित यह सैन्य उपग्रह विकास में निजी क्षेत्र के पहले प्रयास का प्रतीक है, जो भारत में मौजूदा इसरो निर्मित स्पाई सैटेलाइट्स के साथ साथ जो प्रयास हो रहे हैं उनको दर्शाता है। अगला question, what is the theme of World Homeopathic Day 2024? विश्व होम्योपैथी दिवस 2024 का विषय क्या है? One health one family, homeopathy people's choice for welfare, homeo Parivar, one health one family, homeopathy road map for integrative medicine. Correct option होगा ऑप्शन नंबर सी, होमियो परिवार, one health one family. The World Homeopathy Day is observed on April tenth every year. The theme of World Homeopathy Day 2024 is Homeo Parivar, one health one family. विश्व होम्योपैथी दिवस हर साल 10 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व होम्योपैथी दिवस 2024 का विषय होमियो परिवार, एक स्वास्थ्य एक परिवार है। The word homeopathy comes from Greek words homeo means similar and pathos means suffering और डिसीज। शब्द होम्योपैथी ग्रीक शब्द होमियो से आया है जिसका अर्थ है समान और पैथोस जिसका अर्थ है पीड़ा या बीमारी। Next question, who has been appointed as the full time member of sixteenth finance commission? सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालीन सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन हैं Rajiv Kumar, Amitabh Kant, Manoj Panda, Rajmohan Sinha. Correct option है option number C, Manoj Panda. The central government has appointed Manoj Panda, former director of the Institute of Economical Growth, as a full time member for the of the sixteen finance commission. केंद्र सरकार ने इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ के पूर्व निदेशक मनोज पांडा को सोलहवें वित्त आयोग का पूर्णकालीन सदस्य नियुक्त किया गया। Till now there were only three full time members in the commission. The centre constituted of sixteen finance commission on December thirty first two thousand twenty three.
अब तक आयोग में केवल तीन पूर्णकालीन सदस्य थे, इनको मिला के चार हो गए हैं। केंद्र ने इकतीस दिसंबर 2023 को सोलहवें वित्त आयोग का गठन किया था। The chairman of sixteen finance commission is Arvind Pan Arvind Panagariya. सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष अरविंद पनगाड़िया हैं। Next question, who has been sworn in as the new prime minister of Ireland? Ireland के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? Michael Martin, Simon Harris, Michael McGrath, Leo Varadkar. Correct option option number B, Michael Simon Harris. The Irish Parliament has elected Simon Harris as country's new and youngest prime minister. Earlier Indian origin Leo Varadkar has resigned from the post of prime minister. Simon Harris has become the youngest PM of the country. Irish संसद ने साइमन हैरिस को देश का नया और सबसे युवा प्रधानमंत्री चुना है। इससे पहले भारतीय मूल के लियो वराडकर ने प्रधानमंत्री पद की से इस्तीफा दे दिया था। साइमन हैरिस अब देश के सबसे युवा पीएम बन गए हैं। Next question, who has been elected as the next prime minister of Iceland? Options हैं Bjarni Benediktsson, Stuart Mark, Katrin Jakobsdottir, none of these. Correct option option number A, Bjarni Benediktsson. Iceland's foreign minister Bjarni Benediktsson has been chosen as the country's next prime minister. Ireland के विदेश मंत्री बजार्नी बेनेडिक्टसन को देश का अगला प्रधानमंत्री चुना गया है। Earlier Katrin Jakobsdottir has resigned from her post to to contest the presidential election. इससे पहले कैटरिन जैकबडॉस्टर ने राष्ट्रपति चुनाव लड़ने के लिए अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। Iceland is a Nordic island country between North Atlantic and Arctic Ocean. Iceland उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर के बीच स्थित एक नॉर्डिक द्वीप देश है। Next question, for which mission the ISRO team was awarded the prestigious John L Jack Swigert junior award? किस मिशन के लिए इसरो टीम को प्रतिष्ठित John L Jacob Swigert junior पुरस्कार से सम्मानित किया गया? Aditya L one mission, Chandrayaan three mission, Gaganyaan mission या Mangalyaan mission? Correct answer option number B, Chandrayaan three mission. India's Chandrayaan three mission was recently awarded the prestigious space scholar John L Jack Swigert junior award 2024। Bharat की चंद्रयान थ्री मिशन टीम को हाल ही में प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विद्वान John L Jack Swigert junior पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। This award is named by NASA in the honour of John L. It is named after Jack Swigert junior who flew on the Apollo thirteen mission. यह इस पुरस्कार का नाम नासा द्वारा जॉन एल के सम्मान में रखा गया है। इसका नाम जैक स्विगर्ट जूनियर के नाम पर भी रखा गया है, जिन्होंने अपोलो तेरह मिशन में उड़ान भरी थी। Next question, who has Air India recently appointed head of its global airport operations? हाल ही में एयर एयर इंडिया ने अपने वैश्विक हवाई अड्डा परिचालन का प्रमुख किसे नियुक्त किया है? Nandkishore Kalra, Jairaj Shanmugam, Ravichandran Nagarajan, Abhinav Gupta. Option B is the correct answer, Jairaj Shanmugam. Air India has recently appointed Jairam Jairaj Shanmugam as the new head of its global airport operations. Air India ने हाल ही में जयराज शनमुगम को अपने वैश्विक हवाई अड्डा परिचालन का नया प्रमुख नियुक्त किया है। Shanmugam will begin his new role from April 15, 2024 and will report to Chief Operating Officer Klaus Klaus Goertz. Shanmugam 15 April 2024 को अपनी नई भूमिका शुरू करेंगे और मुख्य परिचालन अधिकारी क्लॉस गोएर्स की को रिपोर्ट करेंगे। He has also worked with airlines like Singapore, Singapore Airlines, Qatar Airways, Jet Airways. उन्होंने सिंगापुर एयरलाइंस, कतर एयरवेज और जेट एयरवेज के साथ, जेट एयरवेज के साथ काम किया हुआ है। Next question, how many US dollars will World Athletics award to the gold medal winners in athletics at the Paris Olympics? विश्व एथलेटिक्स पेरिस ओलंपिक्स में एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक विजेताओं को कितने अमेरिकी डॉलर का पुरस्कार देगा? ऑप्शन है यूएस डॉलर दस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार या पचास हज़ार। करेक्ट ऑप्शन है option number D, US dollar fifty thousand, पचास हज़ार। World Athletics will award US dollar fifty thousand to gold medal winners in athletics at Paris Olympics. विश्व एथलेटिक्स पेरिस ओलंपिक्स में एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक विजेताओं को पचास हज़ार अमेरिकी डॉलर का पुरस्कार देगा। This is the first time that World Athletics has announced prize money for an Olympic sports event. यह पहली बार है कि विश्व एथलेटिक्स ने किसी ओलंपिक खेल आयोजन के लिए पुरस्कार राशि की घोषणा की है और it will be extended to all three medal winners in Los Angeles 2028। यानी कि 2028 में जो लॉस एंजल्स में ओलंपिक्स होंगे वहाँ पर यह पुरस्कार फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों रैंक वालों को दिया जाएगा। Next question, globus global hepatitis report 2024 recently release by which organisation? Global hepatitis report 2024 हाल ही में किस संगठन द्वारा जारी की गई? W H O, UNICEF, U N D P, W T O. Option A is the correct answer, W H O. The 2024 WHO Global Hepatitis Report highlights India's high prevalence with 2.9 crore cases of hepatitis B and 0.55 crore cases of hepatitis C. Released during the World Hepatitis Summit, WHO aims to eliminate hepatitis by 2030. W T O, WHO ने जो 2024 में रिपोर्ट ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट जारी की उसमें भारत के उच्च प्रसार पर प्रकाश डालती है। इसमें हेपेटाइटिस बी के 2.9 करोड़ मामले भारत में हैं और हेपेटाइटिस सी के 0.55 करोड़ मामले भारत में हैं। विश्व हेपेटाइटिस शिखर सम्मेलन के दौरान ब-, जारी डब्ल्यू एच ओ का लक्ष्य 2030 तक हेपेटाइटिस को खत्म करना है। Next question, Peter Higgs who recently passed away received the Nobel Prize for which research? Peter Higgs जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस शोध के लिए नोबेल पुरस्कार मिला? Quantum mechanics, discovery of radioactivity, discovery of elements radium and polonium, discovery of gold part, God particle. तो correct answer option number D है, discovery of God particle. British physicist Peter Higgs, renowned for discovering the Higgs boson, Higgs boson particle और God particle, passed away at 94. Awarded the Nobel Prize in Physics in 2013. His work elucidated the universe post Big Bang creation. Higgs boson particle या गॉड पार्टिकल की खोज के लिए प्रसिद्ध ब्रिटिश भौतिकी वैज्ञानी पीटर हिग्स का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया। 2013 में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित उनके काम ने बिग बैंग के बाद ब्रह्मांड के निर्माण को स्पष्ट किया है। Next question, Sea Dome air defence system recently seen in news is developed by which country? Sea Dome वायु रक्षा प्रणाली जो हाल ही में समाचारों में देखी गई किस देश द्वारा विकसित की गई है? इसराइल, रशिया, चाइना या इंडिया? करेक्ट ऑप्शन है option number A, Israel. Israel developed its ship mounted defence system Sea Dome for the first time. Sea Dome, a naval adaptation of the Iron Dome, protects against rockets and missile threats. Israel ने पहली बार अपनी जहाज पर स्थापित रक्षा प्रणाली सी डोम तैनात की। सी डोम आयरन डोम का एक नौसैनिक अनुकूलन रोबोट और मिसाइल खतरों से बचाता है। Next question, what is the primary objective of the START programme initiated by ISRO? ISRO द्वारा शुरू किए गए स्टार्ट प्रोग्राम का कार्यक्रम का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? To explore deep space, to conduct space tourism, to provide introductory level online training, to establish human colonies in Mars. Correct answer option number C, to provide introductory level online training. The START program offers an introductory level online training platform aimed at nurturing aspiring scientists and engineers in various areas of space science research. START कार्यक्रम एक परिचाल, परिचयात्मक स्तर पर ऑनलाइन प्रशिक्षण मंच प्रदान करता है, जिसका उद्देश्य अंतरिक्ष विज्ञान अनुसंधान के विभिन्न क्षेत्रों में इच्छुक वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को बढ़ावा देना है। Next question, where is Sittwe port located? Sittwe बंदरगाह कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं श्रीलंका, मॉरिशियस, बांग्लादेश या Myanmar. Correct option option number D, Myanmar. After, after Chabahar, India has gained the rights to operate a second overseas port Sittwe in Myanmar. Chabahar के बाद भारत को म्यांमार में दूसरे विदेशी बंदरगाह सितवे को संचालित करने का अधिकार मिल गया है। The Ministry of External Affairs had approved a proposal for India Product Global, India Ports Global to take over the operation of the entire port located, located on the Kaladan River. विदेश मंत्रालय ने कालादन नदी पर स्थित पूरे बंदरगाह के संचालन को संभालने के लिए इंडिया पोर्ट ग्लोबल के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। Next question, the 70 year old building of the UPSC, UPPSC, Uttar Pradesh Public Service Commission, which once served as its officers training center, has now been transferred into a unique museum. The museum has been named as. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग की 70 साल पुरानी इमारत जो कभी अपने अधिकारियों के प्रशिक्षण केंद्र के रूप में काम करती थी, अब एक अद्वितीय संग्रहालय में तब्दील हो गई है। संग्रहालय का नाम क्या रखा गया है? सुंदरम, कल्पवृक्ष, देशांतर या Bharat Darshan? Option B is the correct answer, Kalpavriksha. The 70-year-old building of UPPSC, which once served as officer training center, has now been transformed into a unique museum. The museum has been named Kalpavriksha. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग की 70 साल पुरानी इमारत जो कभी अपने अधिकारियों के प्रशिक्षण केंद्र के रूप में काम करती थी, अब एक अद्वितीय संग्रहालय में तब्दील हो गई है। संग्रहालय का नाम कल्पवृक्ष रखा गया है। इसमें उत्तर प्रदेश से संबंधित दुर्लभ पुरातात्विक और ऐतिहासिक कलाकृतियां हैं, जिनमें राज्य को सिविल सेवाओं की कलाकृतियां भी शामिल हैं। Next question, who has been appointed as a CMD of SJVN Limited?
S J V N limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी सी एम डी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option Sushil Sharma, Manoj Panda, Harendra Singh, Srinivas Pallia. Correct answer option number A, Sushil Sharma. Sushil Sharma has been appointed as CMD of SJVN Limited by the Public Enterprises Selection Board. He is currently serving as director at SJVN Limited. ठीक है, यानी कि सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड द्वारा सुशील शर्मा को एस जे वी एन लिमिटेड के अध्यक्ष के रूप में प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। वह वर्तमान में एस जे वी एन लिमिटेड में निदेशक के रूप में काम कर रहे हैं। Next question, National Safe Motherhood Day is celebrated every year on. राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? दस अप्रैल, ग्यारह अप्रैल, नौ अप्रैल, बारह April. Correct answer option number B, ग्यारह April. National Safe Motherhood Day is celebrated every year on April ग्यारह in India. This day is observed to educate the masses about the challenges faced by new mothers and to spread awareness around safe pregnancy and postpartum support. The government of India officially recognized the day as National Safe Motherhood Day in 2003. The day also marks the birth anniversary of Kasturba Gandhi. सामने आने वाली चुनौतियों के बारे में जनता को शिक्षित करने और सुरक्षित गर्भावस्था और प्रसवोत्तर सहायक सहायता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। यह भारत सरकार ने 2003 में आधिकारिक तौर पर इस दिन को आधिकारिक तौर पर इस दिन को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में मान्यता दी। यह दिन कस्तूरबा गांधी की जयंती का भी प्रतीक है। भारत में हर साल 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया जाता है। यह दिवस नई माताओं के लिए है। अगला question, who has been appointed as the coach of the senior women's national hockey team? Senior महिला हॉकी टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है बलबीर सिंह, अर्जुन सिंह, धनराज पिल्लई, हरेंद्र सिंह। तो करेक्ट आंसर होगा option number D, Harendra Singh. Harendra Singh is appointed as the national women's hockey coach. Former Indian hockey player and Dronacharya awardee Harendra Singh has been selected by the Hockey India as the coach of the senior national women's hockey team. He will be appointed coach until the 2028 Los Angeles Olympics. Harendra Singh को राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम का कोच नियुक्त किया गया है। पूर्व भारतीय हॉकी खिलाड़ी और द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता हरेंद्र सिंह को हॉकी इंडिया ने वरिष्ठ राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच के रूप में नियुक्त नियुक्त किया गया, उन्हें चुना है। उन्हें 2028 लॉस एंजल्स ओलंपिक तक कोच नियुक्त किया जाएगा। Next question, what is the primary objective of the CDP Suraksha platform recently seen in the news? हाल ही में समाचारों में देखे गए सीडीपी सुरक्षा मंच का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? To disburse subsidies to horticulture farmers, to create largest three D map in universe, to facilitate voter registration process, to provide real time updates on election results. Correct option option number A, to disburse subsidies to horticulture farmers.
The government of India has launched CDP Suraksha, a digital platform for horticultural farmers to receive subsidies efficiently. Uh, features include UIDAI validation, e-rupee integration and geotagging. Farmers can order plant material, contribute their share and receive subsidies automatically. ठीक है, भारत सरकार ने बागवानी किसानों के लिए कुशलतापूर्वक सब्सिडी प्राप्त करने के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म सीडीपी सुरक्षा लॉन्च किया है। सुविधाओं में यूआईडीएआई सत्यापन, ई आर यू पी आई एकीकरण और जियो टैगिंग शामिल है। किसान रोपण सामग्री का ऑर्डर दे सकते हैं, अपना योगदान दे सकते हैं और स्वचालित रूप से सब्सिडी प्राप्त कर सकते हैं। Next question, recently who has been selected to be the part of Britain's research team on team on dementia? हाल ही में मनोभ्रंश पर ब्रिटेन की शोध टीम का हिस्सा बनने के लिए किसे चुना गया है? Chand Nagpal, Kailash Chand, Ashwini Keshavan, Kamlesh Khunti. Correct answer option number C, Ashwini Keshavan. Doctor Ashwini Keshavan, an Indian origin neurologist and senior clinical research and honorary consultant neurologist fellow at UCL, has been appointed selected to be part of Britain's research team on dementia. The team is called ADEPT, Alzheimer's Disease Diagnostic and Plasma p-tau 217 will focus on the biomarker p-tau 217, which reflects the level of two proteins found in the brain that are associated with Alzheimer's disease, amyloid and tau. The team will conduct a trial to see if the measuring p-tau 217 in the blood can in- increase the rate of diagnosis for Alzheimer's disease in people with early dementia as well as in those with mild progressive memory problems. यानी कि भारतीय मूल की न्यूरोलॉजिस्ट और यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में सीनियर क्लिनिकल रिसर्च और मानद सलाहकार न्यूरोलॉजिस्ट फेलो डॉक्टर अश्विनी केशवन को डिमेंशिया पर ब्रिटेन की शोध टीम का हिस्सा बनने के लिए चुना गया है। एडेप्ट अल्जाइमर रोग निदान और plasma p tau two one seven नामक team biomarker p tau two one seven पर ध्यान केंद्रित करेगी, जो मस्तिष्क में पाए जाने वाले दो प्रोटीनों के स्तर को दर्शाता है जो अल्जाइमर रोग से जुड़े हैं, एमाइलॉइड एंड टाउ। टीम यह देखने के लिए एक नैनादिक नैदानिक नैदानिक परीक्षण करेगी कि क्या रक्त में p tau two one seven को मापने में मापने से प्रारंभिक मनोभ्रंश वाले लोगों के साथ साथ हल्के प्रगतिशील स्मृति समस्याओं वाले लोगों में अल्जाइमर रोग के निदान की दर में वृद्धि हो सकती है। Next question, Canara Bank recently signed an MOU with which institution for providing financial support to startups? Canara Bank ने हाल ही में स्टार्टअप को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए किस संस्था के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? IIT Madras, IIT Delhi, IIT Kanpur, IIT Bombay. Correct answer option number B, IIT Bombay. Canara Bank and Society for Innovation Entrepreneurship IIT Bombay formalized collaboration via MOU. This collaboration aims to bolster the startup sector by offering financial aid and support. Together they seek to foster the growth and success of businesses in India. Canara Bank और Society for Innovation and Entrepreneurship IIT Bombay ने एक समझौता ज्ञापन एमओयू के माध्यम से सहयोग को औपचारिक रूप दिया। इस सहयोग का उद्देश्य वित्तीय सहायता और सहायता प्रदान करके स्टार्टअप क्षेत्र को बढ़ावा देना। साथ मिलकर वे भारत में व्यवसायों की वृद्धि और सफलता को बढ़ावा देना चाहते हैं। Next question, recently which space organization has been directed to establish a time standard for the moon called coordinated lunar time?
हाल ही में किस अंतरिक्ष संगठन को चंद्रमा के लिए समन्वित चंद्र समय एलटीसी नामक एक समय मानक स्थापित करने का स्थापित करने का निर्देश दिया गया है? C N S A, J A X A, ISRO या NASA? Correct option option number D, NASA. NASA has been tasked for establishing establishing coordinated lunar time as a unified standard for timekeeping on the moon and other celestial bodies. Unlike time zones, time standards define units of time and aid in timekeeping with lunar missions planned. A standard is crucial due to varying gravitational forces and celestial influences. NASA को चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों पर टाइम कीपिंग के लिए एक एकीकृत मानक के रूप में समन्वित चंद्र समय एलटीसी स्थापित करने का काम सौंपा गया है। समय क्षेत्रों के विपरीत समय मानक समय की इकाइयों को परिभाषित करते हैं और टाइम कीपिंग में सहायता प्रदान करते हैं। चंद्र मिशनों की चंद्र मिशनों की योग योजना के साथ अलग अलग गुरुत्वाकर्षण बलों और आकाशीय प्रभावों के कारण एक मानक महत्वपूर्ण साबित होता है। When is International Day of Human Space Flight celebrated every year? प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस कब मनाया जाता है? दस अप्रैल, ग्यारह अप्रैल, बारह अप्रैल, तेरह April. Correct answer option number B बारह April. C sorry correct answer option number C बारह April. Option number C बारह April. The International Day of Human Space Flight is commemorated every year on April twelve to mark the beginning of the space era of mankind. United Nations General Assembly on twelve April on April 7, 2011 passed a resolution to establish the International Day of Human Space Flight on a particular day every year. मानव संरक्षित उड़ान मानव अंतरिक्ष उड़ान का मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मानव जाति के लिए अंतरिक्ष युग की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए हर साल बारह अप्रैल को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सात अप्रैल 2011 को हर साल एक विशेष दिन पर अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस स्थापित करने का प्रस्ताव पारित किया था। Next question, who has won the national women's carrom title? राष्ट्रीय महिला कैरम खिताब किसने जीता? के नागज्योति, ज्योति रंधावा, रश्मि कुमारी या Niharika Kumari? Rashmi Kumari is the correct answer. The three time world champion Rashmi Kumari beat K Nagajyoti in the women's final in the fifty first national carrom championship organised by the Madhya Pradesh Carrom Association. It was a record twelfth national women's single title for Rashmi, employed as a chief manager at the Oil and Natural Gas Corporation. तीन बार की विश्व चैंपियन रश्मि कुमारी ने मध्य प्रदेश कैरम एसोसिएशन द्वारा आयोजित इक्यावनवां राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप के महिला फाइनल में के नागज्योति को हराया। तेल और प्राकृतिक गैस निगम में मुख्य प्रबंधक के रूप में नियुक्त रश्मि के लिए यह रिकॉर्ड बारहवां राष्ट्रीय महिला एकल खिताब था। Next question, Uttar Pradesh first glass sky walk bridge has been constructed at which place? Constructed at which place? Uttar Pradesh का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज किस स्थान पर बनाया गया है? Ayodhya, Chitrakoot, Mathura, Saharanpur. Correct answer है option number B Chitrakoot. Uttar Pradesh first glass sky walk bridge has been built recently at Tulsi waterfall in Chitrakoot district of Uttar Pradesh. The bridge built in the shape of bow and arrow has the arrow, its length is 25 meter towards the ditch.
And while the bow, its width is 35 meter, is between the two pillars. The load capacity of this bridge is 500 kilograms per square meter. Uttar Pradesh का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज हाल ही में उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में तुलसी झरने पर बनाया गया है। धनुष बाण के आकार में बने इस पुल में तीर, इसकी लंबाई 25 मीटर है, खाई की ओर है, जबकि धनुष जिसकी चौड़ाई 35 मीटर है, दोनों खंभों के बीच में, दोनों स्तंभों के बीच में है। इस पुल की भार क्षमता 500 किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर है। Next question, Indian Army started the induction of control and reporting systems under which project? भारतीय सेना ने परियोजना के तहत नियंत्रण और रिपोर्टिंग प्रणाली को शामिल करना शुरू किया, किस परियोजना के तहत? अजेय, आकाश, तलवार, आकाश तीर। करेक्ट आंसर है आंसर नंबर डी, आकाश तीर। The Indian Army has initiated the implementation of control and reporting systems as part of Project Akash Teer, a strategic move aimed at bolstering its air defense capabilities. Developed by BEL, the project is aimed at significantly enhancing the operational efficiency and integration of Army's air defense systems. भारतीय सेना ने अपनी वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के उद्देश्य से एक रणनीतिक कदम प्रोजेक्ट आकाश तीर के रूप, हिस्से के रूप में नियंत्रण और रिपोर्ट सिस्टम के कार्यान्वयक, कार्यान्वयन की शुरुआत की है। बीईएल द्वारा विकसित इस परियोजना का उद्देश्य सेना की वायु रक्षा तंत्र की परिचालन क्षमता को और एकीकरण को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाना है। तो यहाँ पर हमारे 1 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल के बीच में most most important top 100 question खत्म होते हैं। आपने सेशन को एंजॉय किया होगा, क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको ये हमारा प्रयास पसंद आया तो आप जो हमारा सेशन है इसको लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। With in with in one day, अगले एक दिन के अंदर अंदर हम कुछ क्वेश्चंस और डिस्कस करेंगे जो कि वीकली current affairs पर डिपेंड होंगे, जो कि 16 अप्रैल से लेकर 21-22 अप्रैल तक के क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है, तो सेशन आपने एंजॉय किया है। Thank you very much, thank you for watching.